हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत आपका आज के इस वीडियो सॉल्यूशन के अंदर। Myself Lalit Soni, team botany CLC Sikar. तो बच्चों आज हम लोग डीटीएस नंबर 45 के अंदर लेके आए हैं topic ecology, a very important topic in NEET. बच्चों NEET के अंदर बोटनी में 8 से 10 क्वेश्चन जो है वो ये टॉपिक कवर करता है। इस टॉपिक के अपने एनसीईआरटी के अंदर 4 चैप्टर दे रखे हैं और इन चारों चैप्टर को मिला के अगर आप कंडीशन देखें तो 8 से 10 क्वेश्चंस जो है ये अकेला टॉपिक कवर करता है। तो अपन कह सकते हैं कि ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है अपने NEET के लिए। और बच्चों ऑलमोस्ट क्वेश्चन जैसे कि आपको पता है एनसीईआरटी से आते हैं, तो पेपर अपना जो है एनसीईआरटी बेस्ड है। ठीक है, देखिए तो बच्चों बात करते हैं अपन इसमें। First question, if we take only a few individuals at any trophic levels into account, we concluded that. यदि हम किसी एक पोषक स्तर पर कुछ एक ही व्यष्टियां लेते हैं तो हम निष्कर्षतया कह सकते हैं। बच्चों कोई भी अपने पास ट्रॉफिक लेवल होता है, अगर आप कंडीशन देखें, जैसे मान लो अपने पास में ये यहाँ पर एक पिरामिड है और इस पिरामिड के अंदर जैसे कि अपने को पता है इस तरीके से बच्चों क्या होते हैं, ट्रॉफिक लेवल होते हैं। ये अपने पास में है फर्स्ट ट्रॉफिक लेवल, ये सेकंड ट्रॉफिक लेवल है और ये जो बच्चों अपन देखते हैं ये है थर्ड ट्रॉफिक लेवल। तो इन ट्रॉफिक लेवल के अंदर हम लोग जो व्यष्टि है, जो इंडिविजुअल्स है, उनको पुटअप करते हैं। क्वेश्चन की जो फ्रेमिंग है, क्वेश्चन की जो लैंग्वेज है, वो आपसे ये कह रही है कि इन ट्रॉफिक लेवल के अंदर अगर आप ऑर्गेनिजम्स को लेते हो, इंडिविजुअल्स को लेते हो, तो सबको नहीं लेकर अगर कुछ ही इंडिविजुअल्स लेते हैं तो उस कंडीशन में क्या होगा, all pyramids are upright, all pyramids of biomass are upright, pyramids of number, biomass and energy may upright and inverted simultaneously, no generalization we can make. बच्चों बड़ी सिंपल सी बात है, पिरामिड जो हुआ करता है वो पिरामिड आप कह सकते हैं नंबर का भी हो सकता है, पिरामिड जो होता है वो बायोमास का भी होता है और पिरामिड जो है बच्चों वो एनर्जी का भी हो सकता है। अगर आप एक ट्रॉफिक लेवल के अंदर सारे इंडिविजुअल्स नहीं लेते हैं, जैसे मान लो बच्चों यहाँ पे प्रोड्यूसर्स आते हैं, तो जितने भी जो प्रोड्यूसर्स है हम यहाँ पे रख देते हैं। इसके बाद में क्या आते हैं, प्राइमरी कंज्यूमर, तो उस इकोसिस्टम में जितने भी जो प्राइमरी कंज्यूमर है हम यहाँ पे पुटअप कर देते हैं। लेकिन अगर मान लो आपने सारे इंडिविजुअल्स को पुटअप नहीं किया, आपने कुछ इंडिविजुअल्स को पुटअप किया है, तो बच्चों नहीं तो यहाँ पे नंबर का पिरामिड बनेगा। फिर नंबर का पिरामिड क्या होता है कि जितने भी प्रोड्यूसर्स है आप उनके नंबर यहाँ पे नोट कर दो, प्राइमरी कंज्यूमर्स के नंबर जो है वो अपन यहाँ पे कंसिडर कर देते हैं। तो हम लोग यहाँ पे हर ट्रॉफिक लेवल के अंदर जितने भी जो इंडिविजुअल्स है हम बच्चों यहाँ पर सबको मेंशन करते हैं, तब जाके पिरामिड बनता है। और अगर मान लो आप कुछ इंडिविजुअल्स को ही पुटअप करते हो तो बच्चों यहाँ पे कोई जनरलाइजेशन नहीं होगा, कोई अवधारणा यहाँ पर नहीं बना सकते। तो बच्चों यहाँ पे आंसर कौन सा हो गया, फोर्थ ऑप्शन हो गया। Okay next, Question number second, greater diversification of animals leads result in, जंतुओं का उच्च विविध रूपेण बढ़ावा देता है, परिणित होता है। देखिए बच्चों, अगर मान लो डाइवर्सिफिकेशन जो है वो ज्यादा है, कोई भी इकोसिस्टम है, कोई भी इकोसिस्टम है, अगर उस इकोसिस्टम के अंदर आप कंडीशन देखें बच्चों, डाइवर्सिफिकेशन क्या है, ज्यादा, मतलब डाइवर्सिटी ज्यादा है, तो इकोसिस्टम के अंदर अगर डाइवर्सिटी ज्यादा है मतलब डिफरेंट काइंड ऑफ एनिमल्स वहां पे है, डिफरेंट काइंड्स ऑफ प्लांट्स वहां पर है, तो जितनी ज्यादा डाइवर्सिटी होती है, जितने ज्यादा डाइवर्सिटी होती है बच्चों, उतना ही ज्यादा अपन यहाँ पे कह सकते हैं कि रेस्पॉन्स क्रिएट होगा and adaptive behaviour of species. जो बच्चों यहाँ पे जितनी ज्यादा डाइवर्सिटी होती है उतना ही ज्यादा स्पीसीज स्पीसीज के बीच में क्या होगा, इंटरेक्शन होगा, उतना ही ज्यादा आप कह सकते हैं एडेप्टेशन आएगा, बिहेवियर एडेप्टेशन आएगा। ये बोल रहा है less seasonal variation in environment. नहीं बच्चों, अगर मान लो डाइवर्सिफिकेशन ज्यादा है इसका मतलब डाइवर्सिटी ज्यादा है, अगर डाइवर्सिटी ज्यादा है तो इकोसिस्टम स्टेबल होगा, इसका मतलब वहां पर जो सीजनल वेरिएशंस है वो बहुत कम आएंगे। Most responsive and adaptive behaviour of species बिल्कुल सही है। स्टेबिलिटी ऑफ इकोसिस्टम अलोन, बच्चों जो एक इकोसिस्टम होता है सिर्फ उसी की स्टेबिलिटी होती है, ऐसा नहीं है जो आसपास के और भी इकोसिस्टम है सब बच्चों इक्विलिब्रियम में चले जाते हैं, साम्यावस्था में चले जाते हैं। Variations in functioning of ecosystem, जो इकोसिस्टम के फंक्शंस होते हैं उन फंक्शंस के अंदर वेरिएशंस वगैरह का आना नहीं, ये बच्चों आप यहाँ पे कह सकते हैं इकोसिस्टम में वेरिएशन नहीं आएगा, बल्कि वो जो इकोसिस्टम है उस इकोसिस्टम के अंदर स्टेबलाइजेशन आएगा, उस इकोसिस्टम के अंदर जो वेरिएशंस है वो कम हो जाते हैं। बात समझ रहे हैं? जो टिलमैन नाम का साइंटिस्ट था, उस टिलमैन ने कहा क्या कहा था कि ऐसी जगह जहां पे बच्चों डाइवर्सिटी ज्यादा थी वहां की प्रोडक्टिविटी में बहुत कम वेरिएशन था, और ऐसी जगह ऐसा इकोसिस्टम जहां पे डाइवर्सिफिकेशन बहुत ज्यादा था, सॉरी बहुत कम था, वहां पे प्रोडक्टिविटी में बहुत ज्यादा वेरिएशन था। तो बच्चों अपन यहाँ पे कह सकते हैं अकॉर्डिंग टू टिलमैन, ये भी यहाँ पे रॉन्ग हो गया, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया, सेकंड ऑप्शन हो गया। Next, which one is most genetic diverse pair, कौन सा एक सर्वाधिक अनुवांशिक विविध युग्म है? Plants and animals, arthropods and chordates, birds and reptiles, Rauwolfia vomitoria of different Himalaya regions. देखो बच्चों इस क्वेश्चन में आपको पूछा है मोस्ट जेनेटिक डाइवर्स पेयर। जैसे मान लो बच्चों यहाँ पे प्लांट्स है, तो प्लांट्स जो हुआ करते हैं वो तो कोई से भी हो सकते हैं बच्चों, प्लांट्स तो थैलोफाइटा भी हो सकते हैं, ब्रायोफाइटा भी हो सकते हैं, टेरिडोफाइटा भी हो सकते हैं, जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म जो है वो भी हो सकते हैं। तो देखो बच्चों प्लांट के अंदर बहुत सारे टाइप आ गए, मतलब प्लांट्स के अंदर डाइवर्सिटी बहुत ज्यादा है। एनिमल्स की बात करें तो बच्चों एनिमल्स यहाँ पे सारे हो सकते हैं, आप कह सकते हैं कॉर्डेटा भी हो सकते हैं, नॉन कॉर्डेट्स भी हो सकते हैं। तो जितना बड़ा आप कह सकते हैं जितनी बड़ी कैटेगरी होती है उसमें उतने ही ज्यादा डाइवर्सिटी पाई जाती है। अब देखो बच्चों यहाँ पे ऑर्थोपोड्स हैं, तो ऑर्थोपोड्स में बच्चों सिर्फ ऑर्थोपोड्स ही आ गए, जबकि एनिमल्स के अंदर ऑर्थोपोड्स भी आ गए, कॉर्डेट्स भी आ गए, सारे आ गए। मतलब ये है कि फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल यहाँ पे सही है, क्योंकि बच्चों यहाँ पे बड़ी कैटेगरी है और जितनी बड़ी कैटेगरी होती है उतना ही ज्यादा उसके टाइप्स होते हैं जिनके बीच में जेनेटिक वेरिएशंस आते हैं। Next, efficient cellular activities and broad geographical distribution में the result of, ठीक है, सीधी सी बात यहाँ पे है कि जो दक्ष कोशिकीय क्रियाएं तथा विस्तृत भौगोलिक वितरण परिणाम हो सकते हैं। ऐसा क्या होता है कि जो कोशिकीय क्रियाएं होती है, जो सेलुलर एक्टिविटीज होती है, वो ज्यादा एफिशिएंट होती है। Homeostatic regulation, environmental variation, responsive behaviour या रिप्रोडक्शन। बच्चों करेक्ट आंसर यहाँ पे है होम्योस्टेसिस। लाइन एनसीईआरटी की, होम्योस्टेसिस समस्थापन अगर होगा तो होम्योस्टेसिस के कारण जो बच्चों सेल के अंदर आप कह सकते हैं एक्टिविटीज होती है वो ज्यादा एफिशिएंट होती है, और इसी होम्योस्टेसिस के कारण अपने अंदर के एनवायरनमेंट को कांस्टेंट रखने के कारण जो इंडिविजुअल्स होते हैं वो कैपेबल होते हैं कि डिफरेंट डिफरेंट जियोग्राफिकल एरिया में सर्वाइव कर ले। तो हम क्या कह सकते हैं कि इसके अंदर होम्योस्टेटिक रेगुलेशन, बच्चों अंदर का जो मीडियम है उसको कांस्टेंट करने की जो कैपेसिटी होती है उसको बोलते हैं होम्योस्टेसिस। और इसी होम्योस्टेसिस के कारण जो अपने पास में एनिमल्स वगैरह होते हैं बच्चों उनका ब्रॉड जियोग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन होता है, उसमें एफिशिएंट सेलुलर एक्टिविटी पाई जाती है। इसका मतलब वो काफी ज्यादा बड़े एरिया के अंदर उनका वितरण होता है एंड आप यहाँ पे कह सकते हैं उनमें जो एक्टिविटी है वो ज्यादा एफिशिएंट है। बच्चों हमने पढ़ा था एनसीईआरटी के अंदर कि जितना ज्यादा आप कह सकते हैं होम्योस्टेसिस होगा, बॉडी के अंदर का एनवायरनमेंट उतना ही कांस्टेंट होगा, और बच्चों कांस्टेंट एनवायरनमेंट में होने वाली जो मेटाबॉलिक रिएक्शंस होती है वो ज्यादा एफिशिएंट होती है। आंसर यहाँ पे हो गया फर्स्ट ऑप्शन। नेक्स्ट बच्चों अपन यहाँ पर देखते हैं question number five, consider the following equation and choose the best explanation of k upon k minus n upon k। ये देखो बच्चों अपने पास एक फॉर्मूला है और ये जो अपने पास फॉर्मूला है वो है आप कह सकते हैं लॉजिस्टिक ग्रोथ का। ये बच्चों अपने पास में जो लॉजिस्टिक ग्रोथ है उसका फॉर्मूला है, और लॉजिस्टिक ग्रोथ के फॉर्मूले में ये जो बच्चों यहाँ पर k upon k minus n upon k है, जिसको आप कह सकते हैं इस तरीके से k one minus N, ये जो बच्चों आप यहाँ पर देख सकते हो ये किस चीज को शो करता है, तो आप कह सकते हैं कि बच्चों एक्सपोनेंशियल ग्रोथ में और लॉजिस्टिक ग्रोथ में डिफरेंस ही क्या होता है कि एक्सपोनेंशियल ग्रोथ जो होती है वो तो तब होती है जब रिसोर्सेस अनलिमिटेड हो, और जो लॉजिस्टिक ग्रोथ है वो तब होती है जब रिसोर्सेस क्या होते हैं, लिमिटेड होते हैं। तो जब एक्सपोनेंशियल ग्रोथ को आप इससे मल्टीप्लाई कर देते हो, देखो बच्चों यहाँ तक तो क्या था, एक्सपोनेंशियल ग्रोथ है, लेकिन आपने जैसे ही इसको इसके साथ मल्टीप्लाई कर दिया, अब ये लॉजिस्टिक ग्रोथ हो गया। तो बच्चों यहाँ पे याद रखना लॉजिस्टिक ग्रोथ में एक्सपोनेंशियल ग्रोथ में डिफरेंस क्या है कि लॉजिस्टिक ग्रोथ जो होती है वो ये बताती है कि रिसोर्सेज जो है वो लिमिटेड है, ठीक है। तो ये किस चीज को शो करता है, अगर आप एक्सपोनेंशियल ग्रोथ के साथ में रिसोर्सेज की जो अवेलेबिलिटी है उसको भी ऐड कर देते हो तब ये क्या बन जाता है, लॉजिस्टिक ग्रोथ बन जाता है। तो ये क्या शो करता है, how much resources are still available to population. Correct answer बच्चों यहाँ पे कौन सा हो गया, फर्स्ट ऑप्शन हो गया। Biotic potential of a population is too high, नहीं बच्चों बायोटिक पोटेंशियल जो है बेसिकली वो इस चीज को शो नहीं करता, ये जो यहाँ पे चीज है वो एनवायरमेंटल है, जबकि बायोटिक पोटेंशियल जो है वो स्पीसीज का कैरेक्टर है। पॉपुलेशन की साइज और density, no way. Influence of environmental variations is negligible, नहीं बच्चों एनवायरमेंट का जो रेजिस्टेंस है, एनवायरमेंट का जो इन्फ्लुएंस है वो यहाँ पर बहुत ज्यादा है, तभी तो आपने इसे कंसीडर किया है। अगर मान लो एनवायरमेंट का जो रेजिस्टेंस है आप उसे कंसीडर नहीं करते, ठीक है, रिसोर्सेज को अगर आप कंसीडर नहीं करते तब तो ये क्या हो जाता, एक्सपोनेंशियल ग्रोथ हो जाता। तो आंसर यहाँ पे हो गया first option. Biomes, the larger geographical regions are mainly characterized on the basis of, बच्चों अलग अलग टाइप के जो बायोम होते हैं, बायोम कैसे होते हैं ये सब डिपेंड करते हैं वहां की वेजिटेशन के ऊपर। एनिमल्स बच्चों वैसे होते हैं जैसे वेजिटेशन होती है, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पे पूछा है कि आपको मेनली डिपेंड्स ऑन, कोई भी जो बायोम है उस बायोम का टाइप डिपेंड करता है वेजिटेशन के ऊपर भी और एनिमल्स के ऊपर भी, लेकिन ज्यादा जो बायोम के टाइप है वो इस बात पे डिपेंड करते हैं कि वहां की वेजिटेशन क्या है, वहां की वनस्पति क्या है, क्योंकि बच्चों जैसी वनस्पति होगी, जैसी वहां की वेजिटेशन होगी, वैसे ही वहां पर पाए जाने वाले एनिमल्स होंगे। तो आंसर यहाँ पे हो गया फर्स्ट ऑप्शन। नेक्स्ट, हाँ जी, organisms evolved adaptations to optimize their survival and reproduction. Reproduction, reproductive fitness is measured in term of, बच्चों एक नाम यहाँ पे है बायोटिक पोटेंशियल, ये इसको शो करता है। बायोटिक पोटेंशियल क्या है, फेवरेबल कंडीशन के अंदर, अनुकूल परिस्थिति के अंदर कोई स्पीसीज जितना ज्यादा रिप्रोडक्शन कर सकती है एंड रिप्रोडक्शन के ज्यादा, रिप्रोडक्शन के अंदर मैक्सिमम जो वहां पे इंडिविजुअल्स जनरेट करती है वो उसका बायोटिक पोटेंशियल है। तो याद रखना फेवरेबल कंडीशन के अंदर कोई भी स्पीसीज मैक्सिमम रिप्रोडक्शन करके मैक्सिमम प्रोजेनी को प्रोड्यूस करती है, that is called biotic potential. Answer यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन है। निके बच्चों यहाँ पे नहीं होगा। निके का मतलब तो क्या है कि किसी भी स्पीसीज का जो वर्क होता है, ठीक है, उसे हम लोग बोलते हैं निके। जैसे मान लो बच्चों प्लांट्स है तो उसका निके क्या है, फोटोसिंथेसिस करना। प्लांट्स का वर्क क्या है, फोटोसिंथेसिस करना। तो किसी भी इकोसिस्टम के अंदर जो स्पीसीज का रोल होता है, बात समझ रहे हो, उसे हम लोग क्या कहते हैं, निके कहते हैं। Most adaptive surrounding, no. Chemical spectrum, ऐसा बच्चों यहाँ पे नहीं है। आंसर यहाँ पे थर्ड ऑप्शन हो गया। 8 number question, herbs and shrubs growing in dense forest adapted to. जैसे बच्चों यहाँ पे ये बड़े बड़े ट्रीज हुआ करते हैं, ये बच्चों यहाँ पे इस तरीके से क्या है, ये बड़े बड़े यहाँ पे ट्रीज है, ठीक है। तो हर्ब्स और श्रब्स जो होते हैं वो बच्चों यहाँ पे पाए जाते हैं। तो एक्चुअली हर्ब्स और श्रब्स के लिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो है वो लाइट की लो इंटेंसिटी है, क्योंकि जो लाइट होती है उसको मेनली ट्रीज वगैरह कवर कर लेते हैं, ट्रीज जो है वो लाइट को एब्जॉर्ब कर लेते हैं, और ये आप कह सकते हैं कि हर्ब्स और श्रब्स को ट्रीज कवर कर लेते हैं, तो लाइट जो है वो बच्चों यहाँ तक पहुंच नहीं पाती है। तो कम लाइट के अंदर, लेस लाइट की फोटो इंटेंसिटी के अंदर आप कह सकते हैं लाइट की लो इंटेंसिटी के अंदर भी ये कैपेबल है फोटोसिंथेसिस करने के लिए, ये बच्चों इसमें एडेप्टेशन पाया जाता है। तो आंसर यहाँ पे हो गया first option. Low humus content in soil, no, ये तो बच्चों सीधे कहां पर है, सॉइल के कॉन्टेक्ट में है। रैपिड बायोजियोकेमिकल साइकिलिंग, ऐसा कुछ नहीं है। हाई वाटर अवेलेबिलिटी, नो, बच्चों वाटर की अवेलेबिलिटी सबके लिए होती है। आंसर यहाँ पे हो गया first option. Number 9, which one is a very important parameter chosen for assigning impact of abiotic and biotic factors on population growth? कौन सा एक अजैविक तथा जैविक कारकों के समष्टि वृद्धि पर प्रभाव के मूल्यांकन हेतु चयनित अति महत्वपूर्ण मापदंड है? ये बच्चों यहाँ पे है intrinsic rate of natural increase. कोई भी जो ग्रोथ होती है बच्चों, ग्रोथ चाहे तो एक्सपोनेंशियल हो चाहे लॉजिस्टिक हो, ग्रोथ के अंदर biotic factor and abiotic factor दोनों का रोल होता है। फॉर्मूला यहाँ पे अपने पास में क्या आता है, D N upon D T is equal to R N, ये एक्सपोनेंशियल ग्रोथ है, K minus N upon K, ये बच्चों यहाँ लॉजिस्टिक ग्रोथ है। तो यहाँ पे सबसे बड़ा जो फैक्टर है वो बच्चों होता है ये इंट्रिंसिक रेट, ठीक है। इंट्रिंसिक रेट जो है वो डिसाइड करती है कि इंपैक्ट कितना पड़ता है बायोटिक एंड एबायोटिक फैक्टर के ऊपर। आंसर यहाँ पे हो गया first option. Next number 10, consider the following. Western Ghat have a very high degree of species richness and endemism. Other protected area are small than biosphere reserve. These protected area cover about 2.3% of Earth's land area. Above given statement are concerned with. निम्नलिखित पर विचार कीजिए। पश्चिमी घाट जातीय समृद्धि और स्थानिकता की अति उच्च कोटि युक्त है। अन्य सुरक्षित क्षेत्र जैव मंडल आरक्षित क्षेत्रों की तुलना में छोटे होते हैं। ये सुरक्षित क्षेत्र पृथ्वी की भूमि सतह का लगभग 2.3% भाग घेरते हैं। तो देखो बच्चों यहाँ पे जो भी स्टेटमेंट है आप कह सकते हैं किसके हैं, हॉटस्पॉट के हैं, क्योंकि बच्चों हॉटस्पॉट के अंदर क्या होती है, स्पीसीज रिचनेस ज्यादा पाई जाती है, एंडेमिज्म होता है। एंडेमिज्म का मतलब क्या होता है, किसी भी स्पीसीज का सिर्फ उसी एरिया में पाया जाना और कहीं पे नहीं पाया जाना, उसको बच्चों हम लोग क्या कहते हैं, एंडेमिज्म कहते हैं।
तो आंसर यहाँ पे सेकंड ऑप्शन है, एनसीईआरटी की लाइन है ये। नेक्स्ट बच्चों अपन यहाँ पर देखते हैं, choose in situ conservation site out the given projected areas. दिए गए सुरक्षित क्षेत्रों में से स्व स्थानीय संरक्षण स्थलों का चयन कीजिए। तो देखो बच्चों यहाँ पर अपने पास एग्जाम्पल्स है इन सिटू के, एक्स सिटू के, जो का आपको पता है। बायोस्फीयर रिजर्व बिल्कुल इन सिटू का एग्जाम्पल है, टाइगर रिजर्व इन सिटू का एग्जाम्पल है, pollen grain collection ex situ है, नेशनल पार्क एक्स सिटू है, wild life sanctuaries in situ है, एस्चुरीज एक्स सिटू है। तो बच्चों यहाँ पे आंसर आ गया one, second and five, correct answer यहाँ पे हो गया third option. Next, sun is the source of energy for all ecosystem on earth except. सूर्य पृथ्वी पर सभी पारितंत्रों हेतु ऊर्जा का स्रोत है, किसको छोड़कर? Grassland ecosystem, forest ecosystem, pond ecosystem या deep sea hydrothermal ecosystem. Answer बच्चों यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन हो गया। समुद्र की गहराई तक सनलाइट पहुंच नहीं पाती है, तो वहां पर जो डेड ऑर्गेनिजम्स होते हैं, वहां पर जो डेड ऑर्गेनिक सबस्टांस होते हैं, वो एनर्जी का सोर्स होता है, न कि सन होता है। तो आंसर यहाँ पे हो गया fourth option. Next, which one can fix sun's radiant energy to make food from simple inorganic material? कौन सा एक सूर्य की सौर ऊर्जा को सरल अकार्बनिक पदार्थों से खाद्य पदार्थ बनाने हेतु प्रयुक्त करता है? इसका मतलब ऐसे कौन से ऑर्गेनिजम्स है जो फोटोसिंथेसिस करते हैं? तो बच्चों ग्रीन सल्फर बैक्टीरिया, या आप कह सकते हैं कि जो CO2 है और जो H2 होता है, ये बच्चों मिला के क्या बनाते हैं? आप कह सकते हैं ये मिला के बनाते हैं यहाँ पे glucose C six H twelve O six plus six, आप कह सकते हैं H two O plus six O two. अब मान लो बच्चों यहाँ पे सल्फर बैक्टीरिया है तो यहाँ पे H2S आ जाएगा। कौन सी गैस बाहर निकलती है? सल्फर गैस बाहर निकलती है, ठीक है। अगर मान लो प्लांट्स है तो यहाँ पे H2O काम आएगा, तो कौन सी गैस निकलती है? ऑक्सीजन निकलती है। तो फोटोसिंथेसिस जो है, देखो बच्चों इनऑर्गेनिक सबस्टांस से ऑर्गेनिक सबस्टांस को बनाना, आप कह सकते हैं इनऑर्गेनिक सबस्टांस से फूड को बनाना, ऑर्गेनिक सबस्टांस को बनाना, ये फोटोसिंथेसिस है, जो कि आप कह सकते हैं किसके अंदर पाया जाता है फोटोसिंथेसिस? ये बच्चों ग्रीन सल्फर बैक्टीरिया में है, पर्पल सल्फर बैक्टीरिया में, कीमोऑटोट्रोपिक में नहीं होता, बल्कि प्लांट जो है इसमें बच्चों क्या होता है? फोटोसिंथेसिस होता है। तो यहाँ पे आंसर हो गया one two and four, one two and four. बच्चों करेक्ट आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया? फोर्थ ऑप्शन हो गया। आगे देखते हैं। Next, how many factors given below increase the rate of decomposition. Decomposition जो है वो बच्चों फास्ट कब होगा, ये बात अपन यहाँ पे करेंगे। Detritus is rich in lignin, नहीं बच्चों लिग्निन एंड काइटिन ये ऐसे सबस्टांस है जिनके ज्यादा होने से डिकम्पोजिशन कम हो जाता है।
Detritus is rich in water soluble carbohydrate substance, ये बच्चों बिल्कुल सही है। वाटर सोल्यूबल कार्बोहाइड्रेट जो होता है उससे डिकम्पोजिशन ज्यादा होता है। कोल्ड क्लाइमेट नहीं बच्चों, अगर टेम्परेचर हाई होता है तो डिकम्पोजिशन फास्ट होगा। मॉइस्ट एनवायरनमेंट बिल्कुल सही है, ह्यूमिडिटी अगर होती है ज्यादा तेजी से डिकम्पोजिशन होता है। हाई O2 level बिल्कुल, तो बच्चों यहाँ पे आपका हो गया, कितने हो गए बच्चों, 1 2 3, answer third option. Next, select the incorrect statement. Forest, grassland, desert and ocean are terrestrial ecosystem. बच्चों ओशियन समुद्र जो होता है आप कह सकते हैं ये टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम नहीं है, स्थलीय पारितंत्र नहीं है, बल्कि एक्वाटिक इकोसिस्टम है, जलीय पारितंत्र है। तो यहाँ पर गलत स्टेटमेंट हो गया। Pond, lake, wetland, river and estuaries are aquatic ecosystem बिल्कुल सही है। Crop field and aquarium are man made ecosystem, NCERT की लाइन है। Coral reefs are most productive aquatic ecosystem बिल्कुल सही है। तो बच्चों यहाँ पे इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सा हो गया, first option. Next, living organisms cope with environmental condition to achieve complete homeostasis through. बच्चों कंप्लीट होम्योस्टेसिस के लिए मतलब अंदर का जो एनवायरनमेंट है उस अंदर के एनवायरनमेंट को परमानेंटली अगर आपको कांस्टेंट रखना है तो हमें बच्चों करना पड़ता है फिजियोलॉजिकल बिहेवियर, फिजियोलॉजिकल एडेप्टेशन। क्योंकि बच्चों फिजियोलॉजिकल के अंदर क्या होता है, फिजियोलॉजी के अंदर हम लोगों के अंदर ऐसी कैपेसिटी आ जाती है, ऐसे रेगुलेशन हम लोग करना शुरू कर देते हैं जिससे अपने अंदर का एनवायरनमेंट कांस्टेंट रहता है। ठीक है बच्चों, बिहेवियर यहाँ पे नहीं होगा, आर्टिफिशियल भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, क्योंकि बच्चों यहाँ पे लिखा है कंप्लीट होम्योस्टेसिस, मतलब बिना किसी रिसोर्सेस के, बिना किसी संसाधन के ऑटोमेटिक अगर आपको अपने अंदर के मीडियम को कांस्टेंट रखना है तो इसका जो रेगुलेशन है वो बिहेवियर नहीं होगा, आर्टिफिशियल नहीं होगा, वो परमानेंटली आपको करना पड़ेगा, मतलब वो होम्योस्टेसिस जो है आप कह सकते हैं फिजियोलॉजिकल तरीके से होगा। Next 17, altitude sickness in human, fishes thrive in Antarctic zone, biochemical adaptations in cell, desert lizard bask in sun, shorter ears and limbs to minimize heat loss. Select the correct option which is concerned with physiological adaptation. तो देखो बच्चों यहाँ पर फिजियोलॉजिकल रेगुलेशन में क्या आएगा, देखिए एल्टीट्यूड सिकनेस बिल्कुल अपन यहाँ पे कह सकते हैं बच्चों ये क्या है, ये अपने पास में आप कह सकते हैं एक फिजियोलॉजिकल एडेप्टेशन होता है। Fishes thrive in Antarctic zone, no. Biochemical adaptation बिल्कुल, जो बच्चों बायोकेमिकल एडेप्टेशन होता है वो कौन सा होता है, वो फिजियोलॉजी के अंदर ही आता है। Desert lizard bask in sun, no. Shorter ears and limbs to minimise heat loss, no. बच्चों ये भी आप यहाँ पे क्या कह सकते हैं, बिहेवियर एडेप्टेशन के एग्जांपल है, मॉर्फोलॉजिकल के एग्जांपल है। तो यहाँ पे आंसर हो गया A and C, fourth option.
Next, consider the following graph and choose correct statement about it. देखो बच्चों, यहाँ पे अपने पास में पॉपुलेशन डेंसिटी है। अगर पॉपुलेशन डेंसिटी को बढ़ाया जाए तो ग्राफ के अकॉर्डिंग जब population density n by two हो जाती है, मतलब जो पॉपुलेशन डेंसिटी होती है अगर बच्चों वो मैक्सिमम की हाफ हो जाती है, तो उस कंडीशन के अंदर क्या होगा, जो यहाँ पे पॉपुलेशन है बच्चों ग्रोथ उसमें मैक्सिमम होती है, तो अपन कह सकते हैं कि growth of population occurs maximum while half of resources to be consumed या रिमेन्स। देखो बच्चों, जब आधे रिसोर्सेज काम आ जाते हैं और आधे रिसोर्सेज बच जाते हैं तो अपने को यहाँ पे क्या दे रखा है, ग्रोथ क्या होती है, मैक्सिमम होती है। तो यहाँ पे पहला आंसर सही है, कोई दिक्कत नहीं इसमें। नेक्स्ट उन्नीसवां question, a flowering plants often rewards to pollinators directly and indirectly such as protective and reproductive rewards, possibly it will be. बच्चों, एक पुष्पीय पादप परागणकर्ताओं को प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष पारितोषिक प्रदत्त करता है, जैसे सुरक्षात्मक, जननिक पारितोषिक। संभवतः ये क्या है, ये बच्चों दोनों के लिए क्या है, म्यूचुअलिज्म होता है। आपको पता है कि जो प्लांट है उसमें पोलिनेशन हो जाता है और जो पोलिनेटर है उसको रिवार्ड मिल जाता है, पारितोषिक मिल जाता है, तो दोनों को बच्चों यहाँ पे लाभ होता है। तो क्या हो गया, म्यूचुअल एसोसिएशन ऑफ बोथ। बिल्कुल आंसर बच्चों यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन है। ऑलवेज नॉन ऑब्लिगेटरी, ये बच्चों यहाँ पे गलत हो गया। कमर्शियलाइजेशन यहाँ पे नहीं है, पैरासिटिज्म यहाँ पे नहीं है, तो आंसर हो गया first option. Next twenty number question, symbiotic relationship are important to plants, such relationship are found in. Symbiotic relationship किसमें पाया जाता है? Only with dicotyledonous plant including legume and non legume plants. बिल्कुल सही है, जो लेग्यूम प्लांट है और जो नॉन लेग्यूम प्लांट है बच्चों, लेग्यूम में कौन करता है, राइजोबियम। नॉन लेग्यूम में कौन करता है, आप कह सकते हैं फ्रैंकिया। ये बच्चों यहाँ पे सिम्बायोटिक एसोसिएशन शो करते हैं नाइट्रोजन को फिक्स करने के लिए। In grass plants no, in legume plants only no, in most species of plant no. तो बच्चों याद रखना, जो कुछ प्लांट होते हैं जैसे मान लो डाइकोट प्लांट है, इनमें चाहे तो लेग्यूम प्लांट हो चाहे नॉन लेग्यूम प्लांट हो, दोनों ही बच्चों क्या कर सकते हैं, नाइट्रोजन के फिक्सेशन के लिए बैक्टीरिया के साथ में सिम्बायोटिक एसोसिएशन शो करते हैं। Next 21, some species produce a small number of large size offspring while some other produce a large number of small size offsprings. It is due to their. कुछ प्रजातियां बड़े आकार की कम संतानें उत्पन्न करती है जबकि कुछ अन्य छोटे आकार की अधिक संतान उत्पन्न करती है। इसका बच्चों कारण क्या है? ये बच्चों यहाँ पे इवोल्यूशन है। इवोल्यूशन के अंदर अगर आप कंडीशन देखें, तो बच्चों इवोल्यूशन में पहले जो स्पीसीज थी वो लेस डेवलप थी और बाद में जो स्पीसीज आई वो बच्चों वेल डेवलप आई। पहले वाली स्पीसीज लेस डेवलप, बाद वाली स्पीसीज आप कह सकते हैं मोर डेवलप, ठीक है। तो पहले वाले स्पीसीज के अंदर क्या था, इनकी बच्चों साइज तो होती थी छोटी, लेकिन जो प्रोजेनी के नंबर है, संतानों की संख्या है, वो थी ज्यादा। एवोल्यूशन के बाद में जो आए उनकी बच्चों साइज क्या हुई थी, बड़ी, लेकिन इनके जो प्रोजेनी के नंबर है वो कम थे। तो देखो बच्चों यहाँ पर एवोल्यूशन ही है जिसमें लेस एडवांस से मोर एडवांस कंडीशंस आती है। तो यहाँ पे हो गया evolutionary process, evolutionary process, most efficient reproductive strategy without the influence of environment, biotic interactions, physiological efficiency. Answer बच्चों यहाँ पे आ गया first option. dn upon dt Rn k minus k upon n minus n upon k is the equation of logistic growth model. The growth curve become an asymptote. ये बच्चों अनंत स्पर्शी कब हो जाता है, जब k की वैल्यू किसके इक्वल हो जाए, n के इक्वल हो जाती है। तो बच्चों आप यहाँ पे कह सकते हैं dn upon dt is equal to Rn k upon n minus n upon k। ये बच्चों कंडीशन अपने सामने है। तो अगर आप कह सकते हैं कि बच्चों k और n की वैल्यू बराबर हो जाए, अगर बच्चों k जो है वो n के बराबर हो जाए, तो इस कंडीशन में आप यहाँ पे क्या कह सकते हैं, ये जो बच्चों यहाँ पे dn upon dt is equal to Rn है, ये आ जाएगा अनंत स्पर्शी हो जाएगा, मतलब जो लॉजिस्टिक ग्रोथ है उससे क्या बन जाएगी, एक्सपोनेंशियल ग्रोथ बन जाएगी। Next 23, cattle egret feeding on the blood sucking parasites of grazing cattle while both are close association it is. बच्चों इस क्वेश्चन में आप गलती कर सकते हैं। देखो आपको पूछा कुछ और है और हो सकता है आप कुछ और समझ जाओ। जैसे अपने एनसीईआरटी में एग्जांपल है, जैसे जो बच्चों यहाँ पे इग्रिट होता है, अगर आप कंडीशन देखें, जो बगुला होता है वो बच्चों चरने वाले पशुओं के साथ रहता है, ग्रेजिंग एनिमल के साथ रहता है। तो ग्रेजिंग एनिमल का और जो इग्रिट का है, जो बगुले का और चरण पशु का संबंध है, वो तो बच्चों कमेंसलिज्म है। लेकिन आपको पूछ क्या रहा है कि वो जो वहां पे बगुला है उस बगेले बगुले के ऊपर ब्लड सकिंग पैरासाइट है, ये बच्चों ऐसे पैरासाइट है जो खून चूसते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पे कह सकते हो क्या करते हैं, ये जो बच्चों यहाँ पे बगुला होता है, इस बगुले के ऊपर जो आप यहाँ पे कह सकते हैं मवेशी बकुल चरवाहे मवेशी के रुधिर चूसने वाले परपोषियों को खाद के रूप में ग्रहण करता है। मतलब जो मवेशी है उसका खून चूसने वाले जो कीट है उसे बच्चों बगुला खा जाता है। तो यहाँ पे आप कह सकते हैं तो दोनों को लाभ हो गया। ये बच्चों प्रोटोकॉपरेशन है, म्यूचुअलिज्म नहीं होगा क्योंकि इनका साथ रहना जरूरी नहीं है। तो आंसर यहाँ पे हो गया प्रोटोकॉपरेशन, not mutualism.
Next question number 24, Verhulst pair logistic growth finally terminate as an asymptote when. Verhulst Pirel संभार वृद्धि अंततः स्पर्शी होकर समाप्त हो जाती है कब? देखो बच्चों, एक्चुअली यहाँ पे ये जो अपने पास में एक ग्राफ दे रखा है, इस ग्राफ के अनुसार जो बच्चों लॉजिस्टिक ग्रोथ है, अगर आप कंडीशन देखें, ये तो बच्चों अपने पास में कौन सी है, एक्सपोनेंशियल ग्रोथ है, एंड यूं ये बच्चों अपने पास में कौन सी ग्रोथ है, लॉजिस्टिक ग्रोथ है। तो यहां पर इसने कहा है कि logistic growth finally terminate as an asymptote. जो बच्चों यहाँ पे, अ, संभार वृद्धि है वो अंततः अनंत स्पर्शी हो जाती है। कब हो जाती है? जब आप यहाँ पे कह सकते हैं कि बच्चों यहाँ पर ये अनंत स्पर्शी हो जाती है कब? जब carrying capacity of environment is lower, no, carrying capacity approach initial population density, size of population approach environmental carrying capacity, या environmental resistance are much lower. तो बच्चों अपन यहाँ पे कह सकते हैं, ए, पर्यावरण की वहन क्षमता कम होती है, वहन क्षमता आरंभिक समष्टि घनत्व को प्राप्त कर लेती है, समष्टि का आकार पर्यावरणीय वहन क्षमता को प्राप्त कर लेता है, या पर्यावरणीय प्रतिरोध अत्यधिक होता है। बच्चों यहाँ पे है कि size of population approach environmental carrying capacity, environment की जो बच्चों कैरिंग कैपेसिटी होती है, अगर एनवायरमेंट की कैरिंग कैपेसिटी के बराबर अगर आप कंडीशन देखें, एनवायरमेंट की जितनी बच्चों कैपेसिटी होती है अगर उतनी पॉपुलेशन डेंसिटी हो जाती है तो फिर बच्चों उसके बाद में क्या होता है, आप कह सकते हैं ये अनंत स्पर्शी होकर समाप्त हो जाती है। Next 25, Gauss's competitive exclusion principle states that two closely related species competing for same resources cannot coexist indefinitely if. Gauss प्रतिस्पर्धी अपवर्जन सिद्धांत के अनुसार समान संसाधनों हेतु प्रतिस्पर्धा कर रही दो निकट संबंधी जातियां अनंत समय तक साथ साथ नहीं रह सकती। कब? When resources are limited, बिल्कुल सही है। Abundance of resources, no. Species are from similar taxonomic classes, ऐसा कुछ नहीं है। Resources are unlimited and competition release take place, no. जब रिसोर्सेज अनलिमिटेड है, जब रिसोर्सेज आप कह सकते हैं अनलिमिटेड है, तो बच्चों कंपटीशन होने के चांसेस ही बहुत कम है। जब रिसोर्सेज लिमिटेड होते हैं तो उस लिमिटेड रिसोर्सेज के लिए बच्चों क्या होता है, कंपटीशन होता है, और लंबे टाइम तक वो दोनों स्पीसीज एक साथ एग्जिस्ट नहीं कर पाती। ये बच्चों यहाँ पे है गॉसेस का कंपटीशन एक्सक्लूजन रूल। आगे चलते हैं।
Next, consider the following, select correct match in reference of given statements of ecosystem functioning. निम्न पर विचार कीजिए, दिए गए कथनों के संदर्भ में परितंत्र कार्यात्मकता के सही मिलान को चुनिए। Conversion of inorganic into organic matter with the help of radiant energy. ये बच्चों आप यहाँ पे कह सकते हैं इनपुट को शो करता है, जो अपने पास में आप कह सकते हैं रेडिएंट एनर्जी, जो लाइट एनर्जी है उस लाइट एनर्जी को लेना, सनलाइट को एब्जॉर्ब करना और इनऑर्गेनिक सबस्टांस से ऑर्गेनिक सबस्टांस प्रोड्यूस करना, ये बच्चों फोटोसिंथेसिस है। ये आप कह सकते हैं इनपुट को शो करता है, तो यहाँ पे इनपुट सही है न कि आउटपुट है। Consumption of organic matter by heterotroph, जो हेटेरोट्रॉप है वो बच्चों आप कह सकते हैं ऑर्गेनिक मैटर को कंज्यूम कर रहा है। इसका मतलब जो एनर्जी है वो प्रोड्यूसर से जो हेटेरोट्रॉप है उसकी तरफ जा रही है। इसका मतलब बच्चों यहाँ पे आप कह सकते हैं क्या हो रहा है, फ्लो ऑफ एनर्जी हो रहा है। Decomposition and mineralization of the dead matter to release them back for the use of autotroph, ये बच्चों यहाँ पे आउटपुट हो गया, जो ऑर्गेनिक सबस्टांस है उसका बच्चों यहाँ पे डिकम्पोजिशन हो रहा है। ओके, एंड रिलीज, वापस बच्चों उसको मिट्टी में डाला जा रहा है साइकिलिंग के लिए, तो यहाँ पे आंसर कौन सा हो गया, थर्ड ऑप्शन हो गया। Decomposers secrete digestive enzymes that break down dead and waste material into simple inorganic material which are subsequently absorbed by them. The resulting aspect represent. अपघटक पाचक एंजाइम स्रावित करते हैं जो मृत और अपशिष्ट पदार्थों को सरल अकार्बनिक पदार्थों में खंडित कर देते हैं। ये उत्तरोत्तर इनके द्वारा अवशोषित किए जाते हैं। देखो बच्चों इनऑर्गेनिक सबस्टांस जो है उसको एब्जॉर्ब कर रहा है। हालांकि यहाँ पर जो ये बैक्टीरिया वगैरह होते हैं ये बच्चों होते कैसे हैं, ये होते हैं कीमोटोट्रोपिक, ठीक है, ये बच्चों कीमोटोट्रोपिक है, लेकिन इनऑर्गेनिक सबस्टांस को, इन इनऑर्गेनिक सबस्टांस को वापस यूज कर रहे हैं। इसका मतलब बच्चों ये चीज किस नेचर को दर्शा रहा है, ओस्मोट्रोपिक नेचर को दर्शा रहा है। कीमोसिंथेटिक है लेकिन उसके अंदर भी कौन से हैं, ओस्मोट्रोपिक नेचर इसका हो गया। Next number 28, consider the following pictorial representation. दिए गए चित्रीय निरूपण पर विचार कीजिए। ये बच्चों आप यहाँ पे कह सकते हैं फूड चेन भी है और ये पूरा जो यहाँ पे है एक फूड वेब हो गया। The heat loss in between different trophic levels and cycling of material is highly significant because भिन्न पोषक स्तरों के मध्य ऊष्मा की हानि तथा पदार्थों का चक्रण अति महत्वपूर्ण है। क्यों? देखो बच्चों यहाँ पे हीट का लॉस होना बहुत जरूरी है।
हीट यहाँ पे लॉस क्यों हो रही है, और बच्चों वापस यहाँ पे जो इनऑर्गेनिक सबस्टांस है वो मिट्टी में आ रहे हैं, तो ऐसा क्यों होता है? Each trophic level require a constant supply of energy. बच्चों जो ट्रॉफिक लेवल होता है उस ट्रॉफिक लेवल को एनर्जी की जरूरत होती है, लेकिन जो एनर्जी की सप्लाई है वो कांस्टेंट हो ये जरूरी नहीं है। जैसे बच्चों कोई भी इकोसिस्टम है वहां पे सनलाइट एक एनर्जी का सोर्स है, लेकिन सनलाइट की जो इंटेंसिटी है वो बदलती रहती है, तो यहाँ पे कांस्टेंटली आए वो जरूरी नहीं है। It prevent the universal tendency of increasing of disorderliness. बच्चों बिल्कुल सही है, अगर मान लो यहाँ पे हीट के फॉर्म में लॉस नहीं होगा और सारी की सारी एनर्जी जो है वो अगले ट्रॉफिक लेवल में चली जाए, तो याद करो बच्चों कोई भी ऑर्गेनिज्म जो होगा वो एक से ज्यादा इंडिविजुअल्स को खाएगा और सबसे अगर पूरी की पूरी एनर्जी आती रही तो बच्चों हम कह सकते हैं उस ऑर्गेनिज्म के अंदर एनर्जी आने वाली बहुत ज्यादा हो जाती है, जिससे यहाँ पर डिसऑर्डर क्रिएट होता है। तो बच्चों आंसर यहाँ पे हो गया second option. Next 29, the concept of food chain established by considering, खाद्य श्रृंखला की संकल्पना को ध्यान में रखते हुए स्थापित की गई है। Efficiency of energy transfer between trophic level, photosynthetic efficiency of producers, feeding efficiency of herbivores, rate of decomposition of an ecosystem. पोष स्तरों के मध्य ऊर्जा स्थानांतरण की दक्षता, बिल्कुल सही है बच्चों। यहाँ पर जो फूड चेन है, फूड चेन के अंदर क्या होता है, आप यहाँ पे कह सकते हैं बच्चों यहाँ पर जो फूड चेन है, इस फूड चेन के अंदर जो बच्चों यहाँ पर खाद्य पदार्थ हुआ करते हैं, ये खाद्य पदार्थ एक ट्रॉफिक लेवल से नेक्स्ट ट्रॉफिक लेवल के अंदर बच्चों क्या होते हैं, ट्रांसफर होते हैं। और बच्चों यहाँ पर ये एक ट्रॉफिक लेवल से नेक्स्ट ट्रॉफिक लेवल में ट्रांसफर होते हैं, तो आप क्या कह सकते हैं यहाँ पर एफिशिएंसी ऑफ एनर्जी ट्रांसफर। जब बच्चों भोजन का स्थानांतरण होता है तो यहाँ भोजन के रूप में क्या होता है, एनर्जी होती है। तो आंसर यहाँ पे हो गया first option. 30, the distinction between grazing food chain and detritus food chain. चारण और चारण खाद्य श्रृंखला और अपरद खाद्य श्रृंखला के मध्य क्या अंतर है बच्चों? यहाँ पर याद रखना जीएफसी ग्रेजिंग फूड चेन जो होती है इसमें सनलाइट एनर्जी का सोर्स है, और जो डेट्राइटस फूड चेन है डीएफसी, आप यहाँ पे कह सकते हैं कि जो एनर्जी का सोर्स है वो क्या है, डेड ऑर्गेनिक सबस्टांस है। तो यहाँ पे हो गया source of energy for initial organism, source of energy for primary consumer, feeding efficiency of primary producer या dead organic matter for all. तो बच्चों यहाँ पे अंतर किस चीज के अंदर है, ये यहाँ पे हो गया प्रारंभिक जीवो हेतु ऊर्जा स्रोत का। आंसर बच्चों यहाँ पे कौन सा हो गया, फर्स्ट ऑप्शन हो गया। ठीक है, तो बच्चों आगे बात करते हैं अपन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट यहाँ पे है each bar is an ecological pyramid indicate the amount of energy utilized at each trophic level. This amount of energy is equal to, बच्चों किसी भी इकोसिस्टम के अंदर कुछ एनर्जी ऐसी होती है, किसी भी इकोसिस्टम के अंदर कुछ एनर्जी आप कह सकते हैं ऐसी होती है जिसको हर इंडिविजुअल खुद यूटिलाइज करता है, खुद उसको उपभोग करता है। वो एनर्जी बच्चों यहाँ पे कौन सी है? जीपीपी नो, ये तो टोटल बनती है। रेस्पिरेटरी मेटाबॉलिक यूज, बिल्कुल बच्चों इंडिविजुअल जो है वो कुछ एनर्जी को यूटिलाइज करते हैं और जो एनर्जी को यूटिलाइज करते हैं वो एनर्जी यूटिलाइज किसमें होती है? रेस्पिरेशन में होती है। Next 32, global warming is the increase earth's average surface temperature due to effect of greenhouse gas. Its impact include rise in sea level and change species distribution, बिल्कुल सही है। मेल्टिंग ऑफ आइस कैप, बिल्कुल सही है। Future pushing of trophic into temperate and temperate towards pole, मतलब बच्चों लगातार आप यहाँ पे कह सकते हैं कि जो ट्रॉपिकल एरिया है वो टेम्परेट की तरफ और जो टेम्परेट है वो बच्चों पोलर एरिया की तरफ शिफ्ट हो रहा है, मतलब जो एवरेज टेम्परेचर है वो बच्चों क्या हो रहा है, ज्यादा हो रहा है। तो यहाँ पे आंसर कौन सा हो गया, fourth option. Next, in 2006 for each of 28 million people present in a country 0.028 were born and 0.008 dead during the year. Using exponential equation, the number of people present in 2016 is predicted as. देखो बच्चों यहाँ पे शुरुआत में आप कह सकते हैं जो बर्थ रेट है वो कितनी है, 0.028 है। डेथ रेट कितनी है, 0.008 है। तो टोटल बच्चों यहाँ पे आई जो है इंट्रिंसिक रेट वो कितना आ गया, 0.020। ये बच्चों आप यहाँ पे कह सकते हैं क्या है, ये बच्चों यहाँ पे इंट्रिंसिक रेट है। ये जो बच्चों इंट्रिंसिक रेट है वो 10 सालों की है। ये किसकी है, 10 सालों की यहाँ पे है। मतलब एक साल में इंट्रिंसिक रेट कितनी है, 0.02। तो बच्चों अगर आप 10 साल की बात करो, देखो यहाँ पे 2016 का आपको पूछा है तो हम इसको मल्टीप्लाई 10 से कर देंगे, कितना आ गया, 0.20 आ गया। तो 0.20 ये बच्चों यहाँ पे ग्रोथ हुई है 28 इंटू पॉइंट टू जीरो अपॉन 100, ये बच्चों आ गया 5.4। ये कितना आ गया, 5.4। आप यहाँ पे कह सकते हैं बच्चों ये आ गया। अब इसके बाद में आगे अगर आप कंडीशन देखें तो बच्चों आगे अपन यहाँ पे कह सकते हैं कि 5.4 की तो ग्रोथ हुई है और बच्चों पहले कितना था, 28 था, तो 28 को अगर आप इसमें ऐड कर देते हैं कितना आ गया, 33.6 बच्चों यहाँ पे आ गया।
ये 5.6 है, तो बच्चों 33.6 मतलब यहाँ पे आंसर कितना हो गया 34। ठीक है बच्चों, 5.6 मिलियन की ग्रोथ होगी 10 सालों के अंदर, पहले 28 मिलियन था, अब कितना हो गया 34 मिलियन के अराउंड हो गया। आगे देखें नेक्स्ट, इकोलॉजिकल निके इस, बच्चों निके का मतलब क्या है मैं बता चुका हूं आपको। निके का मतलब होता है कि कोई भी जो स्पीसीज है उसका फंक्शनल रोल किसी भी पारितंत्र में, इकोसिस्टम में स्पीसीज जो कार्य करती है, स्पीसीज जो वर्क करती है, उसका जो फंक्शनल रोल है उसे हम लोग क्या कहते हैं, निके कहते हैं। तो बच्चों यहाँ पे क्या आ गया, the surface area of ocean and ecological adapted zone, the physical position and functional role of a species within the community. किसी भी कम्युनिटी के अंदर जो बच्चों यहाँ पे फंक्शनल रोल है उसे हम लोग क्या कहते हैं, इकोलॉजिकल निके कहते हैं। आगे देखिए इसके बाद में question number 35, Connell conducted experiments on rocky coast of Scotland on barnacles to prove. तो बच्चों जैसे कि आपको पता है बार्निकल बेलेनस और बार्निकल चेटेमलस का जो एक्सपेरिमेंट था, उस एक्सपेरिमेंट में जो मोर डोमिनेंट स्पीसीज थी वो बच्चों वहां पे एग्जिस्ट रहती है और जो लेस डोमिनेंट स्पीसीज है वो वहां पे एक्सटिंक्ट हो जाती है। तो ये बच्चों क्या हो गया, resources partitioning, competitive exclusion, competitive release, competition coexistence. तो बच्चों अपन यहाँ पे कह सकते हैं कंपटीशन एक्सक्लूजन, जो बच्चों यहाँ पर लेस डोमिनेंट स्पीसीज थी उसका आप कह सकते हैं बच्चों क्या होता है, उसका वहां से एक्सक्लूजन हो जाता है। तो आंसर यहाँ पे हो गया सेकंड ऑप्शन। इसके बाद next question number 36, the process of mineralization by microbes help in the release of. सूक्ष्म जीवों द्वारा खनिजी भवन की जो प्रक्रिया होती है वो मुक्त करने में सहायता प्रदान करती है। बच्चों खनिजीकरण के अंदर क्या होगा, मिनरलाइजेशन के अंदर क्या होगा, मिनरल्स बन जाते हैं। तो inorganic nutrients from humus, both organic and inorganic nutrients नहीं बच्चों आंसर यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन ही है। जब मिनरलाइजेशन होता है तो उस ह्यूमस से इनऑर्गेनिक सबस्टांस जो होते हैं वो बच्चों यहाँ पे बन जाते हैं। याद रखो बच्चों डीकम्पोजिशन, डीकम्पोजिशन जो होता है आप कह सकते हैं एक बहुत ही अपने सामने इंपॉर्टेंट कंडीशन है जिसके अंदर जो ह्यूमस होता है बच्चों उस ह्यूमस से फॉर्मेशन किसका हो जाता है, इनऑर्गेनिक सबस्टांस का। इसको बच्चों हम लोग क्या बोलते हैं, मिनरलाइजेशन कहते हैं, खनिजी भवन कहते हैं। Next 37, if the decomposers become extinct the most severe effect would be. बच्चों यहाँ पे ज्यादा सीवियर इफेक्ट क्या होगा, अगर डिकम्पोजर जो है वो एक्सटिंक्ट हो जाए तो बच्चों अब आप कह सकते हैं रिसाइकलिंग नहीं होती है, जो डेड ऑर्गेनिक सबस्टांस है उसका बच्चों पूरा का पूरा भंडार लग जाएगा, उनकी रिसाइकलिंग नहीं होती है, वापस आप कह सकते हैं इनऑर्गेनिक सबस्टांस का फॉर्मेशन नहीं होगा, तो क्या हो जाएगा, non cycling of minerals, damage to nitrogen fixation, biomagnesium fixation, carnivorous will be starved. तो बच्चों आंसर यहाँ पे हो गया फर्स्ट ऑप्शन। नेक्स्ट 38, In an ecosystem standing crop at any time consist of. बच्चों किसी भी इकोसिस्टम के अंदर जो स्टैंडिंग क्रॉप होती है वो टोटल लिविंग मैटर को दर्शाती है। किसी भी ट्रॉफिक लेवल के अंदर, किसी भी ट्रॉफिक लेवल के अंदर टोटल जो लिविंग मैटर होता है उसे हम लोग क्या कहते हैं, स्टैंडिंग क्रॉप कहते हैं। अगर इनऑर्गेनिक की बात करें तो उसे स्टैंडिंग स्टेट कहते हैं। Next question number 39, the following graph depicts change in the two populations of herbivores in a grassy field, a possible reason for this change in that. निम्नलिखित वक्र दो शाकाहारी समष्टियां ए और बी के घास स्थल में होने वाले परिवर्तन को दर्शाता है। इन परिवर्तनों हेतु एक संभव कारण है। देखो बच्चों यहाँ पे है नंबर ऑफ ऑर्गेनिज्म, जीवों की संख्या। यहाँ बच्चों टाइम है तो आप बता सकते हो कि जीवों की संख्या जो है वो बच्चों ए में क्या हो गई, ज्यादा। इसका मतलब जो ए स्पीसीज है वो ज्यादा प्रोजेनी बना रही है और जो बी स्पीसीज है वो कम प्रोजेनी बना रही है। तो बच्चों आंसर यहाँ पे क्या हो गया, population A produce more offspring, नहीं, population B successfully compete A, population A over exploitation B. तो बच्चों यहाँ पे क्या आ गया कि population A produce more number of offspring. देखो बच्चों ज्यादा यहाँ पे जो संतानें हैं, ऑफस्प्रिंग है, वो ए बना रहा है। आंसर यहाँ पे हो गया third option. Next, which of the following statements regarding energy flow is are false. ऊर्जा प्रवाह के संबंध में कौन सा कथन गलत है? Detritus food chain begin with dead organic matter, बिल्कुल सही बात है। In in aquatic ecosystem detritus food chain is the major conduit for energy flow. नहीं बच्चों, डेट्राइटस फूड चेन नहीं, ग्रेजिंग फूड चेन यहाँ पे होगा। In terrestrial ecosystem a much large fraction of energy flow through grazing food chain. नहीं बच्चों, जो बड़ी एनर्जी का फ्लो है वो डीएफसी डेट्राइटस फूड चेन से होगा, नहीं कि जीएफसी से होगा। Producers belonging to the first trophic level of the food chain, बिल्कुल सही है। फूड चेन में जो बच्चों आप कह सकते हैं प्रोड्यूसर्स है वो बच्चों फर्स्ट ट्रॉफिक लेवल रखते हैं। आंसर यहाँ पे हो गया one and four, third option इसका हो गया। Next 41, global warming is the term used to describe. वैश्विक उष्णता शब्द के विवरण हेतु प्रयुक्त किया जाता है। बच्चों ग्लोबल वार्मिंग में क्या होता है? The increasing in CO2 नहीं, the increase in earth average temperature बिल्कुल सही है। धरती का जो एवरेज टेम्परेचर है, जो औसत तापमान है, वो बच्चों लगातार बढ़ रहा है और इसे ही हम लोग क्या कह सकते हैं, ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं। Next question number 42, the green house gases act as thermal blanket around the earth rising the Earth temperature बिल्कुल सही है। जो बच्चों ग्रीन हाउस गैस है वो उस तरीके से है जिस तरीके से धरती ने, अर्थ ने एक ब्लैंकेट ओढ़ ली है, एक चादर ओढ़ ली है, जिससे हीट बाहर जा नहीं जा नहीं पा रही। तो बच्चों बिल्कुल यहाँ पे सही स्टेटमेंट है। Absorbed energy is re-radiated from the earth's surface in the form of long wave infrared radiation. बिल्कुल अपन यहाँ पे कह सकते हैं बच्चों दोनों यहाँ पर सही है। कुछ रेडिएशन जो है वो बच्चों आप कह सकते हैं अर्थ के सरफेस से वापस स्पेस में चली जाती है, जिसको क्या बोलते हैं, इंफ्रारेड कहते हैं। Next 43 number question, an international agreement, an international agreement linked to the United Nation Framework Convention on Climatic Change UNFCCC, जलवायु परिवर्तनों हेतु संयुक्त राष्ट्र संघ के एक अंतर्राष्ट्रीय समझौते के सम्मेलन की रूपरेखा होती है। बच्चों यहाँ पे कौन सा है, क्योटो प्रोटोकॉल। ये बच्चों बिल्कुल आप कह सकते हैं एनसीईआरटी में है। आंसर बच्चों यहाँ पे क्या आएगा, क्योटो प्रोटोकॉल। ठीक है, आगे देखते हैं इसके बाद में। हाँ बच्चों तो नेक्स्ट अपन देखते हैं chlorine and bromine containing compounds that cause significant depletion of ozone layer are. Chlorine तथा ब्रोमीन युक्त यौगिक जो ओजोन परत में महत्वपूर्ण क्षरण करते हैं वो कौन से हैं? वो बच्चों अपने सामने है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन बिल्कुल है, कार्बन टेट्राक्लोराइड बिल्कुल सही है, हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन बिल्कुल सही है, मीथेन भी नहीं है और H2O भी नहीं है। तो बच्चों यहाँ पे करेक्ट आंसर जो है वो हो गया one two three, right answer is third option. 45 number question, in terrestrial habitat NPP is limited mainly by. जो बच्चों यहाँ पे स्थलीय आवास है उसमें एनपीपी लिमिटेड क्यों होती है? Water, temperature and nutrient availability बिल्कुल सही है। जो बच्चों यहाँ पे एनपीपी है, जो नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी है, पादप वगैरह जो है बच्चों वो जितना भोजन बनाते हैं उस भोजन में से रेस्पिरेशन में खर्च होने के बाद जो भोजन बचता है उसे हम लोग बोलते हैं एनपीपी। ठीक है, लाइट, न्यूट्रिएंट अवेलेबिलिटी ओनली नहीं। तो बच्चों आप यहाँ पे कह सकते हैं कि जल, तापमान और पोषक उपलब्धता, ये तीनों ही ऐसे पदार्थ है जो प्रकाश संश्लेषण को प्रभावित करते हैं, फोटोसिंथेसिस को इन्फ्लुएंस करते हैं, जिससे एनपीपी प्रोड्यूस होती है। Next 46, select the incorrect option, गलत मिलान को चयन कीजिए। BOD is a measure of the concentration of the total organic matter. BOD कुल कार्बनिक पदार्थों की सांद्रता का एक मापन है, बिल्कुल सही बात है। Solubility of oxygen decrease as temperature increase, बिल्कुल तापमान के बढ़ने से जो बच्चों ऑक्सीजन की घुलनशीलता होती है वो कम हो जाती है। Oxygen demanding waste are usually biodegradable organic substance, oxygen की आवश्यकता दर्शाने वाले अपशिष्ट सामान्यतः जैव निम्नीकारी का पदार्थ है। BOD concentration of waste water is expressed in kilo calorie per litre. नहीं बच्चों, ये यहाँ पे किलो कैलोरी के फॉर्म में नहीं आता, क्योंकि जो किलो कैलोरी है वो यहाँ पे ऊर्जा का मान है, और जो बीओडी है वो बच्चों आप यहाँ पे कह सकते हैं अपशिष्ट पदार्थ की मात्रा है। तो आंसर यहाँ पे आप कह सकते हैं फोर्थ ऑप्शन हो गया।
47, the key criteria for determination of hotspot is are, तप्त स्थलों के लिए निर्धारण हेतु मुख्य मापदंड क्या है? नंबर ऑफ एंडेमिक स्पीसीज, जैसे कि आपको पता है बच्चों हॉटस्पॉट जो है वो इन सिटू का एग्जांपल है, तो यहाँ पर जो एंडेमिक स्पीसीज है हम उसे काउंट करते हैं। डिग्री ऑफ थ्रीट है, area must contain 1500 species of vascular plants are endemic, ठीक है। ये जो बच्चों यहाँ पे आप, अ, पैरामीटर्स देख रहे हो इसके हिसाब से हम लोग हॉटस्पॉट को डिजाइन करते हैं। आंसर यहाँ पे हो गया fourth option. 48, high specialization feeding at higher trophic level in a food chain, narrow range of distribution, large body size, in general the species is more susceptible to extinction with which type of characters। बच्चों यहाँ पे ससेप्टिबल जो यहाँ पे है सामान्यतः किस प्रकार के लक्षणों वाली प्रजातियां विलुप्तता के लिए अधिक सुग्राही है? बच्चों सबसे ज्यादा एक्सटिंक्शन होने, होने का खतरा किसको है? जो हाई ट्रॉफिक लेवल पर है उसको खतरा है। नैरो रेंज ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन, जिसकी बच्चों डिस्ट्रीब्यूशन बहुत कम है, जो लिमिटेड जगह पर ही है। लार्ज बॉडी साइज, जिसकी जो बॉडी की साइज है वो ज्यादा बड़ी होती है, ठीक है। In general the species is more susceptible to extinction which type of characters. तो देखो बच्चों क्वेश्चन नंबर यहाँ पे अगर आप कंडीशन देखो 48 के अंदर, तो बच्चों सही आंसर यहाँ पे हम दे देंगे fourth option, A B C D, सारे बच्चों यहाँ पे सही है, तो आंसर इसका हो गया fourth option. Okay, high specialization मतलब उच्च विशिष्टीकरण है। ये जो बच्चों यहाँ पर स्पीसीज है किसी पर्टिकुलर एरिया में होता है और बच्चों ये स्पीसीज एक स्पेशल फंक्शन करती है, ठीक है। तो यहाँ पे आप कह सकते हैं आंसर कौन सा हो गया, फोर्थ ऑप्शन हो गया। Next 49, IUCN is an organisation working in the field of, IUCN एक अंतरराष्ट्रीय संगठन है, अंतरराष्ट्रीय संगठन है के क्षेत्र में कार्य कर रहा है। Nature conservation and sustainable use of natural resources, बिल्कुल सही है। Nature conservation and exploitation of natural resources, nature protection and cure of corona virus, educational scientific and culture organisation. देखो बच्चों आप यहाँ पे कह सकते हैं कि ये जो अपने पास में IUCN है, ये बच्चों आप कह सकते हैं एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है जो बेसिकली जो बच्चों यहाँ पे, अ, बायोडाइवर्सिटी होती है, उस बच्चों बायोडाइवर्सिटी से ये क्या है, रिलेटेड है। तो अपन यहाँ पे कह सकते हैं कि ये जो है अभी किस फील्ड में काम कर रहा है, तो बच्चों यहाँ पे करेक्ट आंसर हो गया nature conservation and sustainable use of natural resources, प्रकृति का संरक्षण करना। इसके अलावा आप यहाँ कह सकते हैं प्राकृतिक संसाधनों के सीमित उपयोग को बढ़ावा देता है। 50 number question, Which of the following is not concerned with conservational strategies? निम्न में से कौन सा संरक्षण नीतियों से संबंधित नहीं है? तो देखो बच्चों यहाँ पे है national park, sacred groves, biodiversity hotspot, man and biosphere programme, UNESCO environmental programme, बच्चों मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो आप यहाँ पे कह सकते हैं ये कंजर्वेशन नीति से नहीं है, बल्कि ये जो पॉल्यूशन है उससे रिलेटेड है। तो आंसर यहाँ पे हो गया fourth option. 52, the role of decomposers in nitrogen cycle is to. Nitrogen चक्र में जो बच्चों यहाँ पे डिकम्पोजर्स है उनका रोल क्या है? बच्चों उनका रोल क्या है कि जो डेड ऑर्गेनिक सबस्टांस है उनको डिकम्पोज करके वो जो नाइट्रोजन है उसको बच्चों वापस अमोनिया में चेंज कर देना। मतलब जो नाइट्रोजन डेड बॉडी के अंदर होती है उसको अमोनिया में चेंज करके वापस सोइल में लाना, ये बच्चों इसका वर्क होता है। तो क्या हो गया? Fix nitrogen into ammonia, no, ये तो बच्चों N2 का फिक्सेशन हो गया। Release ammonia from organic compound thus returning into the soil. तो बच्चों करेक्ट आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया? सेकंड ऑप्शन हो गया। Next, which biological characteristics is not commonly found in invasive species? कौन सा जैविक लक्षण सामान्यतः विदेशी जाति में नहीं होता? ऑप्टिमल लोकल एडेप्टेशन, ये बच्चों बिल्कुल सही है। किसी भी एरिया में अगर फॉरेन स्पीसीज आ गई तो उस फॉरेन स्पीसीज के अंदर इस एरिया के लिए बच्चों फिलहाल एडेप्टेशन नहीं होते, काफी टाइम बाद में वो डेवलप हो सकते हैं। 54, which of the following is not a characteristics feature of R selected species? जो बच्चों यहाँ पे आर सेलेक्टेड स्पीसीज है, आप कह सकते हैं एक तो होती है बच्चों के स्पीसीज, एक होती है आर स्पीसीज। आर स्पीसीज जो होती है बच्चों उन स्पीसीज की साइज क्या होती है, आप कह सकते हैं कम, और जो के सिलेक्टेड स्पीसीज है बच्चों उनकी साइज क्या होती है ज्यादा। देखते हैं आर में स्मॉल एडल्ट साइज बिल्कुल सही है, लॉन्ग जनरेशन टाइम नहीं, ये बच्चों कम जनरेशन टाइम होता है, जल्दी ही ये जातियां मर जाती है, डेड हो जाती है। A high energy allocation of reproduction, maximum population growth. तो बच्चों आप यहाँ पे कह सकते हैं इसका आंसर कौन सा हो गया, सेकंड ऑप्शन हो गया। Next 55, feeding efficiency of one species might be increase even in the presence of other species, it explain. किसी एक स्पीसीज के होने से जो दूसरी स्पीसीज है उसकी फीडिंग कैपेसिटी का बढ़ जाना ये किसको शो करता है? Competitive release, interference competition, dissimilar requirement of resources, abundance of resources. तो बच्चों आंसर यहाँ पे है डिसिमिलर रिक्वायरमेंट ऑफ रिसोर्सेज। एक जाति के होने से दूसरी जाति में फीडिंग कैपेसिटी बढ़ गई, मतलब दोनों के लिए जो रिसोर्सेज है वो अलग-अलग है। अगर बच्चों दोनों में एक ही रिसोर्सेज होता तो दोनों के बीच में कंपटीशन होता। 56, Fitness of one species significantly lower in presence of other fitness refer. एक प्रजाति की उत्तरजीविता दूसरी की उपस्थिति में महत्वपूर्ण तौर पर कम हो जाती है। बच्चों यहाँ पे उत्तरजीविता का मतलब किससे है? फिटनेस से मतलब किससे है? बायोटिक पोटेंशियल से। बच्चों अगर मान लो एक स्पीसीज के प्रेजेंस में दूसरी स्पीसीज जो है उसका बायोटिक पोटेंशियल रिड्यूस हो जाता है, अगर वो दोनों एक ही सबस्टांस के लिए बच्चों क्या करे, कंपटीशन करे, तो आंसर यहाँ पे हो गया second option. 57, two opposite forces operate in the growth and development of every population, one of them is related to the ability to reproduce at a given rate, the force opposite to it is called. दो विपरीत बल प्रत्येक समष्टि के वृद्धि और विकास को संचालित करते हैं, इनमें से एक दी गई दर पर जनन करने की योग्यता से संबंधित है, इसके विपरीत लगने वाला बल कौन सा है? तो बच्चों आप यहाँ पे कह सकते हैं ये यहाँ पे हो गया एनवायरमेंटल रेजिस्टेंस। जो बच्चों स्पीसीज है, जो कम्युनिटी है, वो ग्रोथ करना चाहती है, लेकिन बच्चों एनवायरमेंट का रेजिस्टेंस लगता है, ठीक है। तो बच्चों यहाँ पे अपोजिट बल कौन हो गए? एक तो यहाँ पे हो गया इंट्रिंसिक रेट, एक बच्चों यहाँ पे हो गया एनवायरमेंट का resistance. 58, why some plant produce nicotine, caffeine, quinine and strychnine. कुछ पादपों में निकोटीन, कैफीन, क्विनिन और स्ट्राइक्निन क्यों उत्पन्न होते हैं? Because these substance are extracted by human for commercial benefit? No. For defence against grazer and browsers, बिल्कुल सही है। जो बच्चों इनको खाने वाले ब्राउजर्स होते हैं, ग्रेजर्स होते हैं, उनसे बचने के लिए। These play a major role in many ecosystem services that nature provide. नहीं, तो बच्चों आंसर यहाँ पे हो गया ओनली बी। प्लांट तो इनको सिर्फ इसलिए प्रोड्यूस करता है ताकि ये अपने आप को डिफेंस कर सके। 59, कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। The endangered species are protected in their natural habitat so that ecosystem is protected. संकटग्रस्त जातियों को उनके प्राकृतिक आवासों में सुरक्षा प्रदान की जाती है ताकि वो पारितंत्र सुरक्षित रहे। बिल्कुल ये बच्चों यहाँ पे इन सिटू का एग्जाम्पल है। Off site conservation method include protective maintenance of threatened species. ये आप यहाँ कह सकते हैं बच्चों ऑफ साइट है, मतलब ये एक्स सिटू का एग्जाम्पल है। तो A and B are in situ, no, A is correct for in situ while B for ex situ. नहीं बच्चों यहाँ पे ये A is correct for in situ, B बच्चों यहाँ पे है एक्स सिटू। तो बी क्या है कि off site conservation method include protective maintenance of threatened species. बाह्य स्थानीय बाह्य स्थानीय संरक्षण विधियां संकटग्रस्त जातियों के सुरक्षात्मक को सीमित करती है। Both statement A and B explain the conservation strategies of threatened species. दोनों कथन ए और बी खतरे का सामना कर रही जातियों की संरक्षण नीतियों की व्याख्या करता है। ठीक है, तो बच्चों यहाँ पे आंसर हो गया फोर्थ ऑप्शन। नेक्स्ट 59 के बाद 60 number question, which of the following statement is wrong? Electrostatic precipitator is most widely used to removing particular matters, बिल्कुल सही है। Scrubber can remove gases like SO2, particulate size 2.5 micrometer और more in diameter are responsible for causing the greatest harm to human health. नहीं बच्चों, ये यहाँ पे गलत हो गया, आंसर भी थर्ड ऑप्शन हो गया। 2.5 माइक्रोमीटर से छोटा पार्टिकल जो होता है वो मोर डेंजरस होता है, तो आंसर यहाँ पे हो गया third option. Next, which of the following statement is incorrect? Integrated waste water treatment include both natural and artificial process. Sanitary landfills were adopted as the substitute for open burning dumps. Polyblade enhance the bitumen water repellent properties and help to increase road life. Foam are responsible for upkeep and safe guarding of air polluted area. देखो बच्चों, ये जो अपने सामने कंडीशन है क्वेश्चन नंबर 61 की, अपन यहाँ कह सकते हैं इनकरेक्ट, यहाँ पे कौन सा हो गया, फोर्थ ऑप्शन हो गया। Foam are responsible for upkeep and safe, foam वायु प्रदूषित क्षेत्रों की देखभाल और सुरक्षा के लिए जिम्मेदार है। नहीं बच्चों, फोम यहाँ पे आप कह सकते हैं जो जल संरक्षण है, वाटर कंजर्वेशन है, उसके लिए रेस्पॉन्सिबल है। Next question number 62, MacArthur showed that five closely related species of warblers living on the same tree were able to avoid competition and coexist due to behavioral differences is their foraging activities. Such mechanism are called as. MacArthur ने बताया कि एक ही वृक्ष पर वार्बलर्स की पांच निकट संबंधी जातियां प्रतिस्पर्धा को टालने में सक्षम थी तथा चारण प्रक्रियाओं की व्यवहारिक की भिन्नताओं के कारण सह अस्तित्व में बनी हुई थी। यह क्रिया कहलाती है। ये बच्चों यहाँ पे हो गया, आप कह सकते हैं competitive inclusion, competitive release, mutualism या रिसोर्सेस पार्टीशनिंग। ये जो बच्चों यहाँ पे कंडीशन है, इस कंडीशन को हम लोग यहाँ पे कहेंगे क्वेश्चन नंबर 62 के अंदर अगर आप कंडीशन देखें तो बच्चों यहाँ पर बेटर आंसर तो जाना चाहिए, वो यहाँ पे आपका जाएगा फोर्थ ऑप्शन, रिसोर्सेस पार्टीशनिंग। इन्होंने बच्चों क्या किया, जो रिसोर्सेज है उसका बच्चों पार्टीशन कर लिया, जिससे आप यहाँ पे कह सकते हैं कि जो बच्चों स्पीसीज थी वो सारी की सारी बच्चों यहाँ पे क्या कर पाई, सर्वाइव कर पाई।
Next 63, predator help in maintaining species diversity in community as predators. परभक्षी समुदाय में प्रजातियां विभिन्नता को बनाए रखने में भूमिका निभाते हैं क्योंकि are always keystone species, are always carnivorous, reduce competition among competition prey species, reduce population density of dominant species. देखो बच्चों, जो प्रतिस्पर्धी भक्ष्य जातियां होती है उनके बीच प्रतिस्पर्धा को घटाते हैं। अगर आप कंडीशन देखें बच्चों क्वेश्चन नंबर 63 में, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा, थर्ड ऑप्शन होगा, क्योंकि जो प्रीडेटर है वो क्या करता है, वो प्रे को कम कर देता है जिससे कंपटीशन कम होता है। Next 64, in a stable terrestrial food chain which of the following statement is correct. एक स्थायी स्थलीय खाद्य श्रृंखला में निम्न में से कौन सा कथन सही है? The total mass of primary producer will be less than the mass of any other trophic level. प्राथमिक उत्पादकों का कुल भाग किसी अन्य पोषक स्तर से कम होता है। Tertiary consumer consume secondary consumers which is turn consume primary consumers. तृतीयक उपभोक्ता द्वितीयक उपभोक्ताओं का उपभोग करते हैं जो प्राथमिक उपभोक्ताओं को प्रयुक्त करते हैं। All tertiary consumers are mammals. सभी तृतीयक उपभोक्ता स्तनधारी है। Decomposers are do not exist. देखो बच्चों, ये जो यहाँ पे 64 नंबर क्वेश्चन है, इसमें करेक्ट आंसर हम यहाँ पर देंगे सेकंड ऑप्शन। ये बच्चों बिल्कुल यहाँ पे सही है कि tertiary consumers are consume secondary consumes which is turn consume primary consumers. बच्चों फर्स्ट यहाँ पे रॉन्ग है। फर्स्ट रॉन्ग कैसे है, ये बोल रहा है the total mass of primary producers will, बच्चों यहाँ पे बात है टोटल मास की, less than the mass of any other trophic level. प्राथमिक उत्पादकों का कुल भार किसी अन्य पोषक स्तर से कम होगा। ये बच्चों यहाँ पे जनरली गलत होता है क्योंकि जो प्राइमरी प्रोड्यूसर है बच्चों वो यहाँ पे आते हैं। बायोमास की कंडीशन देखें तो देखो बच्चों यहाँ पे है प्राइमरी प्रोड्यूसर, तो बच्चों इनका बायोमास क्या होगा, ज्यादा होगा। थर्ड ऑप्शन यहाँ पे है all tertiary consumers are mammals. ये बच्चों मैमल्स है, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। आंसर यहाँ पे सेकंड ऑप्शन है। 65, ecological study at organism level is essentially, जीव स्तर पर पारिस्थितिकी अध्ययन आवश्यक रूप से किसको सम्मिलित करता है? तो बच्चों अपन यहाँ पे कह सकते हैं मॉर्फोलॉजी, बिहेवियर, एनाटॉमिकल या फिजियोलॉजिकल। एनसीईआरटी की बच्चों लाइन है, आप कह सकते हैं तेरहवें चैप्टर के अंदर ये फिजियोलॉजिकल इकोलॉजी होती है, क्योंकि यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, किसी भी एक ऑर्गेनिज्म के अंदर ऐसी एक्टिविटी की स्टडी करते हैं जो उसके एनवायरनमेंट के कारण डेवलप हुई है। Next 66, an organism trying to maintain its internal environment at a constant only through physiological regulation it will called as. एक जीव अपने आंतरिक वातावरण को केवल कार्य की नियमन द्वारा नियत बनाए रखने का प्रयास कर रहा है, यह कहा जाएगा। देखें Homeostasis in its environment, homeostasis regulator, बिल्कुल सही है बच्चों। आंतरिक वातावरण को मेंटेन करने वाला कौन होता है? रेगुलेटर होता है। Next 67, if you are moving with a scientific frame of your mind in your habitat, which one may conclude for diverse biosphere? यदि आप वैज्ञानिक दृष्टिकोण के साथ अपने आवास में घूम रहे हैं तो कौन सा एक विविध रूपेण जैव मंडल हेतु निष्कर्षतया अपन यहाँ पे कह सकते हैं। देखिए प्यारे बच्चों, only producers can survive alone, नहीं बच्चों, no one can survive without interaction of biotic and abiotic components, बिल्कुल सही है, एनसीईआरटी की लाइन है बच्चों, कोई भी बायोटिक एंड एबायोटिक कंपोनेंट के बिना सर्वाइव नहीं कर सकता। नेक्स्ट 68 नंबर क्वेश्चन देखिए प्यारे बच्चों, 3 species A, B and C when grow independently in a laboratory show typical logistic growth curve, however when grow in pairs the following growth curve observed. तीन प्रजातियां ए, बी तथा सी एक प्रयोगशाला में प्रारंभिक संभार वक्र शो करती है, जब स्वतंत्र रूप से वृद्धि कर रही है तो युग में उगाए जाने वाले निम्न वृद्धि दर्शाते हैं। देखिए बच्चों यहाँ पे है B predates over C and C and therefore can also predate on A. देखिए प्यारे बच्चों क्वेश्चन नंबर 68 में यहां पर ये ऑप्शन गलत माना जाएगा, क्यों बात करेंगे। B is compete out by A and C, B जो है आप कह सकते हैं competed out by A and C, तो देखो बच्चों यहाँ पे बी को सी कंपीट करना गलत है। B and C possibly have a prey predator relationship, ये बच्चों बिल्कुल आप सही कह सकते हो कि बी और सी है, ये बच्चों यहाँ पे प्रीडेटर और प्रे का रिलेशनशिप है। A and C exhibit prey predator relationship, A तथा सी शिकार परभक्षी संबंध दर्शाते हैं। अरे बच्चों ए और सी शिकार संबंध कैसे दर्शाएंगे, तो देखो दोनों एक दूसरे को बीट नहीं कर रहे, तो यहाँ पे कंडीशन पॉसिबल नहीं है। तो यहाँ पे आंसर बच्चों कौन सा हो गया, तीसरा ऑप्शन हो गया। ठीक है, तो बच्चों 68 में यहाँ पे आंसर कौन सा हो गया, आप कह सकते हैं तीसरा। आगे बात करें इसके बाद में next 69, species diversity, biomass, niche specialization, humus and net community productivity, which of the above decrease in ecological succession? इनमें से कौन सा पारिस्थितिक अनुक्रमण के दौरान कम हो जाता है? देखिए प्यारे बच्चों, नेट कम्युनिटी प्रोडक्टिविटी, बिल्कुल आप कह सकते हैं नेट जो बच्चों यहाँ पे कम्युनिटी प्रोडक्टिविटी होती है वो बच्चों कम हो जाती है एक सक्सेशन के अंदर। निके स्पेशलाइजेशन बढ़ जाता है, ह्यूमस बढ़ जाता है। ठीक है, बायोमास, निके स्पेशलाइजेशन, वेजिटेशन, बच्चों यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ कौन सा हो रहा है, ओनली नेट कम्युनिटी प्रोडक्टिविटी, क्योंकि बच्चों यहाँ पे जो कम्युनिटी होती है वो इतनी ज्यादा स्ट्रोंग हो जाती है कि इसमें एनपीपी बढ़ जाती है, लेकिन वो कम्युनिटी अपने अंदर बनने वाले जो फूड है उसको पूरा यूज कर लेती है, जिससे नेट कम्युनिटी प्रोडक्टिविटी जो है वो बहुत कम बन पाती है। तो आंसर यहाँ पे हो गया फोर्थ ऑप्शन। 70 नंबर क्वेश्चन देखते हैं बच्चों, यहाँ पर अपने पास फूड चेन है, ये बोल रहा है कि ए क्या है, बी क्या है, सी क्या है। प्राइमरी प्रोड्यूसर, बच्चों प्राइमरी प्रोड्यूसर जो है ग्रास, ट्री, फाइटोप्लैंक्टन या वुल्फ। देखो बच्चों ये यहाँ पे रेबिट दे रखा है तो ये जलीय खाद्य श्रृंखला तो है नहीं, तो फाइटोप्लैंक्टन यहाँ पे नहीं होगा। इसके बाद में आगे देखें वुल्फ भी नहीं होगा, ग्रास, ये बच्चों यहाँ पे ग्रास हो सकता है, बी यहाँ पे हो जाएगा वुल्फ, ठीक है। तो बच्चों बी यहाँ पे वुल्फ ही होगा क्योंकि जो वुल्फ है रेबिट को खा जाएगा। आंसर यहाँ फर्स्ट ऑप्शन हो गया। 71 नंबर क्वेश्चन देखो, match the column 1 and column 2 and select the correct answer from the codes. Gross primary productivity, net primary productivity, pond, aquarium और डिकम्पोजिशन। देखो बच्चों यहाँ पे अगर आप कंडीशन देखें तो इसमें आपको मैचिंग यहाँ पे करनी है। फोटोसिंथेटिक प्रोडक्शन, बिल्कुल बच्चों ए में यहाँ पे 4 आ गया। फोटोसिंथेसिस से जो फूड बनता है वो बच्चों यहाँ पे जीपीपी है। इसके बाद में आप यहाँ कह सकते हैं ये दे रखा है अपने को O2 requiring process, O2 किसमें चाहिए होती है, net primary productivity, pond, aquatic या डिकम्पोजिशन। बच्चों डिकम्पोजिशन जो होता है वो आप यहाँ पे कह सकते हैं डिकम्पोजिशन के अंदर O2 की रिक्वायरमेंट होती है। फिर बच्चों यहाँ पर है एक्वाटिक इकोसिस्टम, तो एक्वाटिक इकोसिस्टम है और एक है सेल्फ सस्टेनेबल, है ना। तो बच्चों यहाँ पे जैसे पॉन्ड है और एक्वेरियम है, है ना, एक बच्चों यहाँ पे एनपीपी है। तो 71 में अगर आप मैचिंग करोगे देखो बच्चों इसके हिसाब से, तो अपन यहाँ पे कह सकते हैं ए में बच्चों क्या आ गया 4, बच्चों बी यहाँ पर जो है एनपीपी, इसमें आ गया अवेलेबिलिटी टू प्राइमरी कंज्यूमर, तो यहाँ पे ये आ गया। बच्चों सी यहाँ पे है पॉन्ड, तो सी में क्या आ गया 1, सेल्फ सस्टेनेबल इकोसिस्टम हो गया। डी बच्चों यहाँ पे है डीकम्पोजिशन, यहाँ पे आ गया 3, तो डी में यहाँ पे क्या आ गया 3। तो 71 में अगर आप कंडीशन देखें तो बच्चों आंसर यहाँ पे जाएगा सेकंड ऑप्शन। देख लीजिए अपने सामने, ई जो बच्चों इसमें क्या आएगा थर्ड आएगा, ठीक है। मैचिंग आपने कर ली होगी, कोई विशेष बात नहीं इसमें। नेक्स्ट बच्चों अपन यहाँ देखते हैं 72 number question, study the following ecological pyramid carefully. तो बच्चों मैचिंग यहाँ पे करनी है। Inverted pyramid of biomass depicting small standing crop of phytoplankton supporting a large standing crop of phytoplankton. देखो बच्चों अपने सामने दिख गया, ये जो ए है इसका सी हो गया, क्योंकि बच्चों यहाँ पर ये कैसा है, इन्वर्टेड पिरामिड है। फिर है pyramid Pyramid of number in a grass ecosystem showing about 6 million producer. तो देखो बच्चों यहाँ पे 6 मिलियन वाला कौन सा हो गया, ये हो गया। अपराइट पिरामिड ऑफ बायोमास, बच्चों बायोमास का सीधा पिरामिड कौन सा हो गया, बी हो गया। तो बच्चों बिल्कुल सीधा सा यहाँ पे है, मैचिंग आप कर लेना, इसका आंसर हो गया first option. Next, in biotic community which one of the following is a specific protective device. जैविक समुदाय में कौन सा एक विशिष्ट सुरक्षात्मक युक्ति है? बच्चों आप यहाँ पे कह सकते हो क्वेश्चन नंबर 73 यहाँ पर जो है, इस बच्चों इसमें आंसर कौन सा होगा, थर्ड ऑप्शन मिमिक्री। मिमिक्री के अंदर क्या होगा बच्चों, कोई जीव ऐसे जीव के नकल करता है जिसे कोई प्रेडेटर खा नहीं पाता है। तो आप यहाँ पे कह सकते हैं प्रोटेक्शन के लिए आंसर कौन सा हो गया, third. 74, healthy ecosystem are the base of wide range of economic, environmental और aesthetic groups. Healthy forest ecosystem provide water purify, water purity, air, maintain the cycling of nutrients, so they are of economic value. बिल्कुल देखो बच्चों क्वेश्चन नंबर 74 यहाँ पर जो है अगर आप कंडीशन देखें तो यहाँ पे ए जो है वो बच्चों सही है, बी है healthy forest ecosystem provide water purity, air, maintain the cycling of nutrients, so they are economically value. ये बच्चों यहाँ पे आपके सामने आर्थिक महत्व के है क्वेश्चन नंबर 74 में। तो बच्चों यहाँ पे ए करेक्ट है और बी क्या है, इनकरेक्ट है। कैसे? क्योंकि बच्चों स्वस्थ वन पारितंत्र शुद्ध जल वायु उपलब्ध कराता है तथा पोषकों के चक्रण को बनाए रखता है, अतः ये आर्थिक महत्व के हैं। ये बच्चों आर्थिक महत्व के नहीं है, ये आप यहाँ पे कह सकते हैं जो पारिस्थितिकी है उसके महत्व के हैं, इकोलॉजिकल वैल्यू के हैं। Next 75, arrange the following ecosystem in increase order of their mean NPP tons hectare या ईयर। निम्नलिखित पारितंत्रों को उनके एनपीपी के हिसाब से व्यवस्थित करो। देखिए बच्चों 75 नंबर क्वेश्चन में अगर आप कंडीशन देखें तो यहाँ पे है tropical deciduous forest, temperate conifer forest, tropical forest. ये बच्चों यहाँ पर एक ऐसा बायोम है जिसकी कम्युनिटी के अंदर अगर आप देखें तो सबसे ज्यादा इसकी प्रोडक्टिविटी होती है, तो सी तो यहाँ पे हो गया मैक्सिमम। फिर बच्चों अगर आप यहाँ पे कंडीशन देखें सबसे कम किसकी मानते हैं, टेम्परेट कोनिफर फॉरेस्ट की। इसके बच्चों यहाँ पे क्या आ गई, मिनिमम आ गई। तो बच्चों अगर आप कंडीशन देखें तो यहाँ पे आपकी कंडीशन बैठ जाएगी ये वाली बी डी ए सी। पहले बच्चों क्या आ जाएगा इसके अंदर, temperate conifer, temperate deciduous, tropical deciduous और ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट। आंसर यहाँ पे हो गया fourth option. 76, in a stable terrestrial food chain which of the following statement is correct. एक स्थायी स्थलीय खाद्य श्रृंखला में निम्न में से कौन सा कथन बच्चों यहाँ पे सही है? The total mass of primary producer will be less than the mass of any other trophic level. प्राथमिक उत्पादकों का कुल भार किसी अन्य पोषक स्तरों से कम होगा। Tertiary consumers consume secondary Consume secondary consumer which is turn consume primary consume. तृतीय उपभोक्ता द्वितीय उपभोक्ताओं का उपभोग करते हैं जो प्राथमिक उपभोक्ताओं को प्रयुक्त करते हैं। बिल्कुल बच्चों आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया, सेकंड ऑप्शन हो गया। ठीक है, 77, as the number of individuals approach the carrying capacity of a population, the carrying capacity of a population, which of the following is predicted by the sigmoid growth curve? जैसे ही व्यष्टियों की संख्या समष्टि की वहन क्षमता तक बच्चों पहुंचती है, निम्न में से किसके सिग्मोइड वृद्धि वक्र प्राप्त होने की संभावना होती है? Population density will increase exponentially, population growth rate will increase, population growth rate will decrease, population biomass will remain the same. देखिए बच्चों पॉपुलेशन की जो ग्रोथ है वो डिक्रीज हो जाएगी, सीधी सी बात है भाई। As the number of individuals approach the carrying capacity, अगर मान लो कैरिंग कैपेसिटी तक पहुंच जाती है तो फिर बच्चों उसके बाद में क्या होता है, जो ग्रोथ की रेट है वो बच्चों घट जाती है। समझ रहे बात को? ग्राफ किस तरीके से आता है, ऐसे। यहां बच्चों ग्रोथ रेट क्या थी, ज्यादा, और देखो बच्चों अब यहाँ पे ग्रोथ रेट इसके कंपैरिजन में क्या हो गई, कम हो गई। Next 78, the unidirectional transfer of energy towards higher trophic level maintain. उच्च पोषक स्तरों की ऊर्जा, उच्च पोषक स्तरों की ओर ऊर्जा का एक दिशीय स्थानांतरण बनाए रखता है। Population status of only one trophic level, existence of successive trophic level, ये बच्चों बिल्कुल यहाँ पे सही है। उत्तरोत्तर पोषक स्तरों का अस्तित्व है, क्योंकि बच्चों हर आगे आने वाले ट्रॉफिक लेवल के अंदर क्या होता है, एनर्जी की वैल्यू कम होती है, सिर्फ 10% ही होती है। Existence of primary producer, no, ये बच्चों यहाँ पे क्या हो गया, सबके लिए हो गया existence of successive trophic level. Temperature and soil moisture are most important environmental factor that regulate decomposition because तापमान और मृदा की आर्द्रता अति महत्वपूर्ण पर्यावरणीय कारक है जो अपघटन का नियमन करती है। क्यों? They affect the activity of soil microbe. Warm and moist environment is favourable to decomposition, बिल्कुल सही है। Low temperature and anaerobic inhibit the decomposition, बिल्कुल सही है। मोर देन वन करेक्ट, तो बच्चों आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया, 79 बच्चों यहाँ पे आ गया। मतलब यहाँ बच्चों सारी स्टेटमेंट जो वो क्या है, सही है। Next 80 number question, consider the following diagram, which one is incorrect? Primary producer convert only 1% of the energy into NPP. जो प्राइमरी प्रोड्यूसर है वो बच्चों आप कह सकते हैं convert only 1% of the energy into NPP. जितनी एनर्जी होती है प्राथमिक उत्पादकता ऊर्जा का केवल एक परसेंट भाग बदलते हैं एनपीपी के अंदर, ठीक है। Pyramid of energy is always upright, बिल्कुल सही है। Amount of energy is decrease at successive trophic level, बिल्कुल सही है। देखो बच्चों यहाँ पर लगातार ऊर्जा की मात्रा कम हो रही है। If ecosystem is managed as a open system there will be no loss of energy during energy flow, ये बच्चों का गलत है। यहाँ पर पारितंत्र खुला हो तो ऊर्जा प्रवाह के दौरान ऊर्जा की हानि नहीं होगी, ये बच्चों गलत है, क्योंकि कैसे, मान लो इसके पास में ऊर्जा कितनी आ गई, हजार जूल आ गई, तो बच्चों इस ऊर्जा में से कुछ ऊर्जा का वो यूज भी करेगा और बाकी जो दस परसेंट ऊर्जा है वो आगे ट्रांसफर होती है। तो आंसर बच्चों यहाँ पे आप कह सकते हैं कौन सा हो गया, फोर्थ आंसर इसका हो गया। नेक्स्ट आगे देखते हैं, कंसीडर द फॉलोइंग डायग्राम। बच्चों यहाँ पे अपने ए बी और सी डी बताना है। ए क्या है, regulator of ecosystem, input of energy, input या प्रोड्यूसर। तो बच्चों बेसिकली आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो ए है, ये जो बच्चों यहाँ पर ए है वो ए क्या है, ए बच्चों यहाँ पे आप कह सकते हैं इक्यासी के अंदर इनपुट है, ठीक है। ए बच्चों यहाँ पर इनपुट है। बी अगर आप यहाँ पे देखो तो देखो बच्चों आउटपुट हो गया, वापस सोइल में आ गया। सी यहाँ पे क्या है, रिमेन्स ऑफ प्लांट, ये बच्चों देखो यहाँ पे जो सी है रिमेन्स ऑफ प्लांट्स, और डी बच्चों देखो यहाँ पे विदरिंग है। एनसीईआरटी के बच्चों यहाँ पे डायग्राम है, कोई दिक्कत आपको मेरे ख्याल से इसमें नहीं आएगी। आंसर हो गया थर्ड ऑप्शन, ठीक है। नेक्स्ट 82, ए प्रीडेटर is, एक परभक्षी है। अगर आप बच्चों परभक्षी की बात यहाँ पे करना चाहेंगे तो हम बता सकते हैं परभक्षी यहाँ पर क्या है, 82, less efficient to utilise its prey, अपने शिकार का उपभोग करने में कम दक्ष होता है, ऐसा कुछ बच्चों यहाँ पे नहीं है। Help in maintaining diversity of prey population by decreasing the intensity of competition among similar prey. देखो बच्चों पहले अपनी बात यहाँ पे आई थी कि एक परभक्षी क्या करता है, प्रीडेटर क्या करता है, प्रे को खाता है तो प्रे के नंबर को इतना कम कर देता है कि बच्चों कंपटीशन जो है वो ऑटोमेटिक क्या हो जाता है, कम हो जाता है। आंसर यहाँ पे हो गया सेकंड ऑप्शन। और देख लो, act as conduit for energy transfer within a trophic level. बच्चों एक ट्रॉफिक लेवल के अंदर नहीं बल्कि एक ट्रॉफिक लेवल से दूसरे ट्रॉफिक लेवल में जो एनर्जी का ट्रांसफर है वो कैसे होता है, प्रेडेशन से होता है। Show plus plus no plus minus. 83, Stenothermal means, तनुतापी का मतलब होता है बच्चों ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो टेम्परेचर की लेस रेंज को ही टॉलरेट कर पाते हैं, जो तापमान की कम परास में ही जीवित रह पाते हैं, उसे हम लोग बोलते हैं स्टेनोथर्मल। तो आंसर बच्चों यहाँ पे कौन सा हो गया, organisms which can tolerate narrow range of temperature fluctuations. तो बच्चों 83 में आंसर यहाँ पे हो गया फर्स्ट ऑप्शन, ठीक है। नेक्स्ट आगे देखते हैं 84, बच्चों यहाँ पे आपको ए बताना है, तो ए यहाँ पर क्या है, आप कह सकते हैं ए इज गैस, ये बच्चों यहाँ पे कौन सी गैस है, ये यहाँ पे ग्रीन हाउस गैस है। तो A is gas which can, which is produced by hydro electric plant. बच्चों 84 में ये यहाँ पे बिल्कुल गलत आंसर है। डी आर केमिकल, डी बच्चों यहाँ पर केमिकल है, used in coolant in refrigerator, मतलब बच्चों यहाँ पे सीएफसी की बात ये कर रहा है। B is the major constituent of biogas, D is a chemical hydrocarbon. Okay देखिए बच्चों अगर आप कंडीशन देखें ये अपने पास ग्रीन हाउस गैस है, तो बच्चों ग्रीन हाउस गैस में सबसे ज्यादा अगर आप कंडीशन देखें तो आप कह सकते हैं ये बच्चों यहाँ पे CO2 है, ये यहाँ पे है मीथेन, ठीक है, ये बच्चों यहाँ पे क्या है क्लोरोफ्लोरोकार्बन, और ये बच्चों आप कह सकते हैं यहाँ पे N2 वगैरह होगी। ये बच्चों यहाँ पे क्लोरोफ्लोरोकार्बन है, ये यहाँ पे N2 वगैरह है। तो देखो बच्चों B is a major constitute of biogas, B बच्चों यहाँ पर मीथेन है, और बच्चों बायोगैस में सबसे ज्यादा क्या होता है, मीथेन ही होता है। तो आंसर यहाँ पे हो गया सेकंड, थर्ड ऑप्शन। अच्छा क्वेश्चन है। In the following P chart of global vertebrates diversity what to do A B and C represent respectively. बच्चों यहाँ पर ए तो क्या हो गया, आप कह सकते हैं बच्चों ए यहाँ पर क्या है, ए बच्चों यहाँ पे है फिशेस, ठीक है। इसके अलावा बच्चों बी यहाँ पर क्या है, बी बच्चों यहाँ पे है बर्ड्स, सी बच्चों यहाँ कह सकते हैं यहाँ पर एम्फीबियंस को शो कर रखा है। तो अपन कह सकते हैं बिल्कुल आंसर बच्चों यहाँ 85 में कौन सा हो गया, थर्ड ऑप्शन हो गया। 86 मैच द फॉलोइंग, बच्चों यहाँ पे आपको याद करना पड़ेगा, जैसे डोडो, क्वागा, थाइलेसिन्स, स्टिलर, सी काउ। तो देखो बच्चों यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया जो है, अगर आप कंडीशन देखें बच्चों डोडो, डोडो यहाँ पर जो है 86 में अगर आप कंडीशन देखें तो बच्चों 86 में यहाँ पे हो जाएगा। डोडो कहाँ से है, मॉरिशस से है, क्वेगा कहाँ से है, अफ्रीका से है, और बच्चों यहाँ पर थाइलेसिन जो है वो आप कह सकते हैं ऑस्ट्रेलिया से है, और रूस के बच्चों यहाँ पे क्या है, स्टिलर सी काउ है। तो आंसर यहाँ पे हो गया ए में दो, बी में एक, बी में एक, बच्चों सी में यहाँ पर क्या है चार, आंसर यहाँ सेकंड ऑप्शन है। 87 बच्चों ये अपने पास एनसीईआरटी का मैंने ग्राफ दिया दिया है आपको एग्जाम के अंदर। In above figure A and B are respectively, उपरोक्त चित्र में ए और बी क्रमशः क्या है। तो देखो बच्चों यहाँ पर ए क्या है, ए यहाँ पे है, डायरेक्शन ऑफ फ्लो इस तरफ है। बच्चों कंसंट्रेशन यहाँ दे रखा है, सीवेज आपने यहाँ पे डिस्चार्ज किया है, तो अगर आप यहाँ पे सीवेज को डिस्चार्ज करोगे तो ए एंड बी की अगर आप यहाँ पे कंडीशन देखें तो देखेंगे बच्चों अपन यहाँ पर जैसे ये बच्चों यहाँ पे क्या हो जाएगा, आप कह सकते हैं बीओडी है, और ये बच्चों यहाँ पे क्या है, डिजोल्व ऑक्सीजन है, ये यहाँ पर बीओडी है, ये डिजोल्व यहाँ पे ऑक्सीजन है। तो बच्चों इस हिसाब से 87 में अगर आप कंडीशन देखें तो आंसर यहाँ पे होगा 2, कि बीओडी तो यहाँ पर क्या है, ए है, और देखो बच्चों यहाँ पे डिजोल्व ऑक्सीजन कौन है, ये बी हो गई। कैसे पता लगा, सीवेज को डिस्चार्ज किया तो बच्चों सीवेज को डिस्चार्ज करने पर देखो बीओडी का मान क्या होगा, ज्यादा, O2 का मान बच्चों यहाँ पे कम होगा। फिर धीरे धीरे बच्चों यहाँ पर क्या होगा, धीरे धीरे यहाँ पे आप कह सकते हैं बीओडी का मान कम होता जाएगा और जो बच्चों एनवायरमेंट से आने वाली ऑक्सीजन है उसका मान बढ़ता जाएगा। नेक्स्ट आप यहाँ कह सकते हैं 88 number question, one of the following ex situ conservation methods for endangered wild species, निम्न में से एक संकटग्रस्त जातियों की बाह्य स्थानीय संरक्षण विधि कौन सी है? देखिए बच्चों, wild life sanctuaries in situ है, biosphere in situ, national park in situ, ये बच्चों यहाँ पे एक्स सिटू है। तो आंसर कौन सा हो गया, तीसरा। Next 89, in India the rhinoceros is the most important protected species is, ये बच्चों कौन सा है, काजीरंगा में है, एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। 90 number question, how many of the following are broadly utilitarian arguments for conserving biodiversity, निम्न में से कितने जैव विविधता संरक्षण के लिए व्यापक उपयोगितावादी तर्क है? देखिए, oxygen, fibre, pollination, fluid and erosion. तो देखो बच्चों आप यहाँ पे कह सकते हैं कि ऑक्सीजन है, पोलिनेशन है, फ्लूइड एंड इमर्जन है। ये बच्चों यहाँ पे फाइबर जो है ये ब्रॉड नहीं है, ये नैरो यूटिलिटेरियन का हो गया, क्योंकि याद करो ऐसा यूटिलिटेरियन, ऐसा आप यहाँ कह सकते हैं उपयोगिता जो सिर्फ मनुष्य से संबंधित है, जो अर्थ से संबंधित है, वो बच्चों यहाँ पे कौन सी होती है, नैरो होती है। और जो बच्चों अर्थ से संबंधित नहीं है वो कौन सी होती है, ब्रॉड होती है, व्यापक होती है। आंसर यहाँ पे हो गया 3। हाँ बच्चों आगे अपन देखते हैं 91 number question, identify A and B in the following representation of global biodiversity showing proportionate number of species of major taxa of invertebrate. देखो बच्चों ये जो आप यहाँ पर देखते हैं कंडीशन, ए बच्चों यहाँ पे कौन सा हो गया, मोलस्का हो गया, ये बच्चों यहाँ पे क्रस्टेशियंस है, ये बच्चों यहाँ पे अदर एनिमल्स हो गए। तो ए बच्चों यहाँ पे कौन सा है, मोलस्का है, बी बच्चों यहाँ पे कौन सा हो गया, अदर एनिमल हो गया। तो आंसर यहाँ पे हो गया सेकंड ऑप्शन, ठीक है। 92, according to Central Pollution Control Board CPCB, which particulate size in diameter of the air pollutants is responsible for greatest harm to human health? बच्चों मनुष्य के स्वास्थ्य को सबसे ज्यादा हानि पहुंचाने वाले जो पार्टिकल्स है वो होते हैं 2.5 माइक्रोमीटर या उससे कम वाले। 93, Choose the incorrect statement. The Montreal Protocol is associated with the control of emission of ozone depletion, बिल्कुल सही है। Methane and carbon dioxide are greenhouse gas, बिल्कुल सही है। Dobson unit are used to measure oxygen content, ये बच्चों यहाँ पे गलत है। जो ओजोन की लेयर होती है उसकी थिकनेस को मेजर करने के लिए हम लोग डीयू का यूज करते हैं, डॉब्सन यूनिट का यूज करते हैं। Use of incinerators is crucial to disposal of hospital wastage, तो बच्चों आंसर यहाँ पे हो गया third option. Catalytic converter are fitted into automobiles to reduce emission of harmful gases. Catalytic converter change unburnt hydrocarbon, जो बच्चों बिना जला हुआ हाइड्रोकार्बन है उसको चेंज किसमें करेगा, CO2 में चेंज कर देगा और H2 में चेंज कर देगा। तो बच्चों आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया, first option. 95, given figure represent biomagnification of DDT in is an aquatic food chain. Select the incorrect statement regarding this. When agriculture fields are sprayed with DDT, it carried by runoff water into nearby aquatic bodies. बिल्कुल सही है। River water may have a very low concentration of DDT, but the carnivorous fish in that river may contain high concentration of DDT, which is still suitable for consumption by human being. नहीं बच्चों, ये जो यहाँ पे लार्ज फिश होती है इसमें डीडीटी की मात्रा बहुत ज्यादा होती है, ये बच्चों बहुत ज्यादा पॉइजनस होती है। Increased concentration of DDT in birds affect calcium metabolism due to which egg shell become thin and break before maturity. तो बच्चों आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया, सेकंड ऑप्शन हो गया, ये यहाँ पे रॉन्ग स्टेटमेंट है। 96, DDT residues और rapidly passed through food chain causing biomagnification because it is lipid soluble. बच्चों डीडीटी जो है वो लिपिड में सोल्यूबल है, हमारी बॉडी से निकल नहीं पाती है, तो बॉडी के अंदर ही वो डिपोजिट हो जाती है। Next 97 number question, in order to control environmental act, बच्चों ये कब लागू हुआ था, आप कह सकते हैं एनवायरमेंटल एक्ट लागू हुआ था 1986 में। 98 number question, thinning of egg shell and their premature breaking eventually causing decline in bird population due to low concentration of DDT। नहीं बच्चों, लो कंसंट्रेशन नहीं होगा, जो एग शेल है वो बच्चों जल्दी फट जाता है ड्यू टू लो कंसंट्रेशन नहीं, high concentration of DDT, disturb calcium metabolism, disturb potassium metabolism. Answer बच्चों यहाँ पे कौन सा होगा, तीसरा ऑप्शन होगा। 99, Ecosan is a type of toilet using many area of Kerala and Sri Lanka. बिल्कुल बच्चों वाटर को वेस्ट करने से बचाने के लिए यहाँ पे इकोसेन टॉयलेट का यूज करते हैं। In this human etcetera recycled into chemical fertilizer which which reduce the use of fertilizer, both 1 and 2। तो देखो बच्चों यहाँ पे 99 नंबर क्वेश्चन जो है इसमें आंसर कौन सा होगा, फर्स्ट ऑप्शन होगा।
क्योंकि बच्चों यहाँ पे लिखा है केमिकल फर्टिलाइजर, केमिकल नहीं होगा यहाँ पर। Next 100 number question, using Khan's technique by the year 2002 more than 40 kilometer of road in Bengal, Bangalore has been laid. This road is the mixture of, ये बच्चों यहाँ पे पॉलीब्लेड और बिटुमिन। बिटुमिन बच्चों यहाँ पे कोयला होता है, कोल होता है, और पॉलीब्लेड जो है वो ऐसा पाउडर था जिसको पॉलीथेन को क्रश करके बनाया गया था। Next 101, which of the following is a wrong statement? Greenhouse effect is a natural phenomenon, eutrophication is a completely man induced phenomenon in fresh water bodies, most of the forest have been lost in tropical area, ozone in upper part of atmosphere is good ozone. तो बच्चों आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया? सेकंड ऑप्शन हो गया, क्योंकि जो बच्चों यूट्रोफिकेशन है वो आप यहाँ पे कह सकते हैं एक नेचुरल फिनोमेना होता है। ठीक है, next read the following statement. An electrostatic precipitator remove particulate matter by imposing negative charge on them. एक स्थिर विद्युत अवक्षेपित कणिकीय पदार्थ को उन पर ऋणात्मक आवेश करके हटाता है। बिल्कुल सही है। हम बच्चों यहाँ पे क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन को छोड़ते हैं जो कि पर्टिकुलेट के साथ में अटैच होकर उसको नेगेटिव कर देते हैं। Catalytic converter convert unburned hydrocarbon into CO2 and water. Peroxy acyl nitrate is a secondary pollutant. DDT is biodegradable and non toxic pollutant. ये बच्चों यहाँ पे गलत है, तो सही स्टेटमेंट कौन सा हो गया? फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड। देखो बच्चों यहाँ पे स्टेटमेंट क्या है, बिल्कुल सही है। आगे देखते हैं। Next 101, 103, the most important human activity leading to the extinction of wildlife, fragmentation and destruction of natural habitat. बिल्कुल सही है, एनसीईआरटी की लाइन है बच्चों ये। सबसे ज्यादा जो बायोडाइवर्सिटी के कम होने का रीजन है वो है habitat loss and fragmentation. Next 104, a group of several species living together is known as a biotic community. If they are endemic species, they present with biological interaction. बिल्कुल सही है बच्चों, एक ही साथ रहने वाले लिविंग ऑर्गेनिज्म का ग्रुप कम्युनिटी है जो कि बच्चों आपस में क्या करते हैं, इंटरेक्शन करते हैं। Next, which of the following statement about biogeochemical cycle is not true? बिल्कुल बच्चों अपन यहाँ पर देखते हैं इसमें sulphur cycle is a gaseous as well as sedimentary cycle, बिल्कुल सही है। On withering of rocks, a small amount of phosphate dissolve in soil solution and are absorbed by plants. Exchange of phosphorus between organism and environment is negligible. In sedimentary cycle, biogeochemical material involved in circulation in gaseous. ये बच्चों यहाँ गलत हो गया, जो सेडिमेंट्री साइकिल है वहां पे गैसियस नहीं सोइल आता है, तो आंसर यहाँ पे हो गया फोर्थ ऑप्शन। ठीक है बच्चों, आगे देखो बच्चों यहाँ पे ये है एक्सपेंडिंग पॉपुलेशन, ये बच्चों यहाँ पे है स्टेबल, ये डिक्लाइनिंग है। अगर प्री रिप्रोडक्टिव जो होते हैं रिप्रोडक्टिव से ज्यादा है तो एक्सपेंडिंग हो गई, अगर रिप्रोडक्टिव और प्री रिप्रोडक्टिव बराबर है तो ये कैसा हो गया बच्चों, स्टेबल हो गया। अगर प्री रिप्रोडक्टिव के नंबर रिप्रोडक्टिव से कम है तो बच्चों कैसा हो गया, डिक्लाइन हो गया। तो आंसर यहाँ पे आपका हो गया एक्सपेंडिंग, बी स्टेबल है, सी डिक्लाइन है। आंसर बच्चों यहाँ पे हो गया first option. Next question number 107, the greatest threat to genetic diversity in agriculture crop. बच्चों कृषि फसलों में हम लोग क्या करते हैं, हम लोग उन फसलों को उगाते हैं ज्यादा जिनसे प्रोडक्शन ज्यादा होता है। तो एक ही टाइप की जो स्पीसीज है हम उसी को प्रमोट कर रहे हैं। तो देखो बच्चों यहाँ पे धीरे धीरे जेनेटिक डाइवर्सिटी क्या हो रही है, कम हो रही है। तो क्या हो गया, extensive use of insecticide, extensive mix cropping, introduction of highly yielding varieties, extensive use of fertiliser. तो बच्चों अपन यहाँ पे कह सकते हैं कि हम सिर्फ जो उच्च किस्में हैं, उच्च उत्पादक किस्में हैं, जो introduction of high yielding varieties है, हम बच्चों यहाँ पे उन्हीं का यूज करते हैं। Next 108, which of the following is not included under in situ conservation. जो बच्चों इन सिटू कंजर्वेशन उसमें कौन सा नहीं होता, नेशनल पार्क है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज है, बायोस्फीयर है, ये बच्चों यहाँ पे एक्स सिटू में आता है। कौन सा, zoo. 109, the term biomagnification refers to. बच्चों बायोमैग्निफिकेशन के अंदर क्या होता है, हर अगले ट्रॉफिक लेवल के अंदर टॉक्सिक कंसंट्रेशन ज्यादा हो जाती है, इसको बोलते हैं बायोमैग्निफिकेशन। तो क्या हो गया, increase in concentration of non degradable pollutant through a food chain, बिल्कुल सही है। तो बच्चों आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया, फर्स्ट ऑप्शन हो गया 110। बच्चों यहाँ पे है pyramid first is based on biomass. बच्चों पिरामिड यहाँ फर्स्ट जो है आप कह सकते हैं बायोमास का पिरामिड है, और बच्चों ये है किसका, ये आप यहाँ पे कह सकते हैं टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम है। तो बिल्कुल अपन कह सकते हैं बच्चों यहाँ पे जलीय पारितंत्र, अगर आप कंडीशन देखें फर्स्ट तो क्या है, एक्वाटिक है, सेकंड बच्चों यहाँ पे टेरेस्ट्रियल है। तो एक्वाटिक के अंदर ये बच्चों बायोमास का हो सकता है, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है। ये बच्चों यहाँ पे क्या होंगे, फाइटोप्लैंक्टन, ये बच्चों यहाँ पे क्या होंगे, zooplankton. Pyramid second is based on biomass, नहीं बच्चों बायोमास का नहीं हो सकता, बायोमास का तो इस तरीके से होता है, सीधा होता है। The unshaded box is pyramid first represent zooplankton, बिल्कुल बच्चों यहाँ पर क्या है, जू प्लैंक्टन है। Pyramid first and second based on energy, no, मतलब ही नहीं है, क्योंकि बच्चों एनर्जी का पिरामिड हमेशा सीधा होता है। तो यहाँ पे एक तो वन सही है, एक थर्ड सही है। आंसर बच्चों यहाँ पे हो गया फोर्थ ऑप्शन, ट्रिपल वन।
Plants growing near sea shore will usually have xerophytic character like thick leaves because, बच्चों जो पादप समुद्र के किनारों पे होते हैं उनमें आप कह सकते हैं जीरोफाइटिक कैरेक्टर होते हैं। भाई समुद्र के किनारे है तो पानी की तो कमी ही नहीं है, तो फिर भी वो जीरोफाइटिक कंडीशन क्यों शो करते हैं? क्योंकि बस समुद्र के पास में नमक ज्यादा होता है, नमक ज्यादा होने से वाटर का एब्जॉर्प्शन कम होता है और इस एब्जॉर्ब्ड वाटर को बचाने के लिए बच्चों इनमें जीरोफाइटिक कंडीशन पाई जाती है, मोटी मोटी लीव्स पाई जाती है। तो क्या हो गया? Light availability to plants, no, there is plenty of water in the soil, there is too high concentration of salt for the plants to absorb sufficient water from soil. Answer बच्चों यहाँ पे हो गया third option. 112, the transition zone between two community, बच्चों दो कम्युनिटी के बीच का जो ट्रांजिशन जोन होता है उसे बच्चों हम लोग क्या बोलते हैं? इकोटोन बोलते हैं। 113, given below population pyramids of three different populations A, B and C depicting the relationship between birth and death rate in each. Population B has lower growth rate than population A. Population B जो है बच्चों उसमें ग्रोथ रेट क्या है? स्लो है A के कंपैरिजन में, बिल्कुल बच्चों पॉसिबल हो सकता है। Population C has birth rate higher than its death rate. बच्चों जो यहाँ C है इसमें हाई बर्थ रेट है, हैज हाई बर्थ रेट। नहीं बच्चों देखो बच्चों यहाँ बर्थ रेट क्या है, कम हो गई, तो गलत कौन सा हो गया? सेकंड ऑप्शन यहाँ पे हो गया, क्योंकि देखो बच्चों यहाँ बर्थ रेट तो कम है और डेथ रेट क्या है, ज्यादा, तो आंसर यहाँ पे हो गया 113 में सेकंड ऑप्शन। ठीक है, नेक्स्ट आगे चलते हैं 114, an association of individuals of different species living in the same habitat and having functional interactions. ये बच्चों यहाँ पे क्या है, एक कम्युनिटी होती है। ये क्या बोल रहा है, association of individuals of different species, एक से ज्यादा स्पीसीज है तो बच्चों क्या बनाएगी, कम्युनिटी बनाएगी। 115, pyramid of biomass and energy in ocean for a typical grazing food chain. बच्चों ओशियन के अंदर एनर्जी का तो देखो बच्चों हमेशा कैसा आएगा, अपराइट आएगा। बायोमास का बच्चों कैसा आएगा, इन्वर्ट आएगा, क्योंकि बच्चों बायोमास में याद करो पिरामिड कैसे बनता है, इस तरीके से बनता है यूं। ये बच्चों यहाँ पे होते हैं phytoplankton, zooplankton, small fish and large fish. तो बच्चों आंसर क्या आ गया, सेकंड ऑप्शन आ गया। नेक्स्ट बच्चों यहाँ पे है 116, देखते हैं, कोई दिक्कत नहीं है बच्चों। 116 में मेनली आपको यहाँ पर मैचिंग करना है, क्या करना है बच्चों, मैचिंग करना है। तो देखते हैं यूरिथर्मल, बच्चों इसमें क्या आ गया, यूरिथर्मल के अंदर नैरो रेंज आ गया।
वाइड रेंज। तो बच्चों वन में आ गया डी। एंड बच्चों ये जो यहाँ पे कंडीशन है यूरिथर्मल, ये कौन दर्शाता है? थर्मो रेगुलेशन, ताप नियमन वाले बच्चों यहाँ पे दर्शाते हैं। तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर जो वन वन, इसमें वन में क्या आ गया बच्चों, यहाँ पे आ गया वन वन सिक्स में फर्स्ट में डी, फर्स्ट में डी और सेकंड। फिर बच्चों यहाँ पे क्या आएगा, सेकंड में स्टेनोथर्मल में क्या आ जाएगा, able to tolerate narrow range, और बच्चों यहाँ पे आ जाएगा फोर माइक्रोथर्मल ही होते हैं। बच्चों कन्फर्मर कौन से होते हैं, जो बॉडी के टेम्परेचर को चेंज करते हैं अपने एटमॉस्फेयर के के हिसाब से। ये बच्चों कौन से हैं, 99% एनिमल्स हो गए। डायपोज क्या होता है, डायपोज के अंदर सस्पेंड की एक फेज है जो कि जू प्लैंकटन शो करते हैं। तो देखो बच्चों पूरा यहाँ पे एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, बस मैच आप यहाँ पे कर लेना, इसका आंसर हो जाएगा थर्ड ऑप्शन 117। बच्चों पेपर जो बनाया है मैंने है एनसीईआरटी बेस्ड, थोड़ा सा बच्चों मैंने आपको यहाँ पे नए क्वेश्चन देने का प्रयास किया है ताकि आपकी ये भी अप्रोच बने कि इकोलॉजी के अंदर भी कुछ क्वेश्चन को घुमाया जा सकता है। Next 117, benthic organisms are affected most by, तल में रहने वाले जीव मुख्यतः प्रभावित होते हैं। Light reaching the forest floor, surface turbulence of water, sediment characters of aquatic ecosystem, water holding capacity of soil. बच्चों यहाँ पे क्वेश्चन नंबर जो 117 है इसमें आंसर जाएगा सेडिमेंट कैरेक्टर। कैसे? क्योंकि बच्चों बेंथिक जोन है, और बच्चों बेंथिक जोन का मतलब ही क्या है, जो समुद्र के बिल्कुल डीप में रहे यहाँ पे। तो बच्चों यहाँ पे सोइल जो होती है उससे ये इन्फ्लुएंस होते हैं। Next 118, which of the following may be a basic fundamental benefit to become a regulator organism. बिल्कुल बहुत बच्चों यहाँ पे अच्छा क्वेश्चन यहाँ पर ये है। एक जो रेगुलेटर होता है बच्चों, इसके अंदर क्या होता है, रेगुलेटर के अंदर उसका जो इंटरनल एनवायरनमेंट होता है वो कांस्टेंट होता है, और इंटरनल एनवायरनमेंट के कांस्टेंट होने से जो बच्चों सेल में चलने वाली रिएक्शन है वो होती है मैक्सिमम एफिशिएंसी वाली। आंसर यहाँ पे हो गया first option. 119, the carrying capacity of a population means the rate of the rate at which the density of individuals increase over time, the maximum number of individuals which can be supported in a given environment. बिल्कुल सही है बच्चों, किसी भी एनवायरनमेंट में स्पीसीज के जितने नंबर मैक्सिमम हो सकते हैं जिसको एनवायरनमेंट टॉलरेट कर सकता है, उनको बच्चों हम लोग क्या बोलते हैं, कैरिंग कैपेसिटी बोल देते हैं। Next, the growth speed of a population can often be described with the logistic growth equation dn upon dt is equal to Rn k minus n upon k. In this equation n Is the number of individuals, R is the intrinsic rate and K is the carrying capacity. According to the equation, the equilibrium number of individuals in the population is determined by. बच्चों इस समीकरण के अनुसार समष्टि में व्यष्टियों का जो साम्य है वो निर्धारित कौन करेगा? बच्चों ये यहाँ पे एनवायरनमेंट करेगा, मतलब कौन करेगा? के करेगा। तो बच्चों इस तरीके से हमने यहाँ पे 120 क्वेश्चंस को सोल्व किया है। उम्मीद है आपने यहाँ पे नई नई बातों को सीखा होगा, आपकी जो अप्रोच ECOLOGY की वो और बड़ी होगी। थैंक्स।